नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से सेट नंबर 856 के साथ। और थोड़ा सा समय नहीं रहा बीच में, दो दिन आप लोगों ने देखा होगा एकेडमी में छुट्टी थी और ऑनलाइन भी आपको पेपर वगैरह अपलोड नहीं हो पाए। और इस वीडियो का भी सॉल्यूशन आपको एक ही, इस पेपर का सॉल्यूशन एक ही वीडियो में आपको मिल जाएगा फिलहाल। तो जो भी कुछ डाउट्स वगैरह होंगे उम्मीद करेंगे उसको यहाँ पर देखेंगे और फिर नेक्स्ट आपका जो शेड्यूल है वो आपका कंटिन्यू रहेगा। जो टॉपिक वाला टारगेट है सैटरडे वाला छूटा हुआ है वो अगला सैटरडे को हो जाएगा और इस तरीके से वो आगे बढ़ते रहेंगे। ठीक है, चलिए तो पहला प्रश्न हमारे पास है कि हर पंद्रह दिन में होने वाला के लिए एक शब्द। वाक्यांश के लिए एक शब्दों में सभी को पता है भाई, पंद्रह दिन में एक बार के लिए पाक्षिक। आपने सुना होगा कि कई सारे समाचार पत्र पत्रिकाएं भी आपको मिलती है, पाक्षिक समाचार पत्र, या हिंदी में इस पाक्षिक को पखवाड़ा, इसको पखवाड़ा भी कहा जाता है पंद्रह दिन के समय को। ये आपका संस्कृत का शब्द है पाक्षिक, ठीक है, पक्ष से संबंधित, और उसी का तद्भव रूप में आपके पास ये पखवाड़ा भी मिल जाता है। साप्ताहिक सप्ताह में एक बार, वार्षिक वर्ष में और मासिक महीने में आपका मिल जाएगा। सेकंड है आचार्य शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो बहुत आसान था, आचार्य का आचार्य यहां पर हो जाएगा। कई सारे शब्द ऐसे मिलते हैं जिनमें आ लगा के, आ प्रत्यय लगा के आप उनका स्त्रीलिंग रूप बना सकते हो। जैसे आचार्य का आचार्य हो गया, सुत, सुत का मतलब होता है बेटा, और सुत का सुता हो जाएगा। ऐसे छात्र का छात्रा, भवदीय का भवदीया। एक शब्द आता पूज्य। अब कई सारे लोग सोच रहे होंगे तो इसका तो पूजनीय होना चाहिए, लेकिन पूजनीय अलग शब्द है, पूज्य अलग शब्द है, ठीक है। पूज्य का यहां पर आपका क्या हो जाएगा, पूज्या, आ की मात्रा लग जाएगी ठीक उसी तरीके से, ठीक है। तो इनको ध्यान रखना। कुछ चीजें थोड़ा सा कंफ्यूजन वाली रहती है, जैसे मुगल शब्द है तो भाई मुगल का हम मुगलाइन समझते हैं, लेकिन इसका मुगलानी शब्द इसका शुद्ध क्या है आपका स्त्रीलिंग रूप आपको मिल जाता है। इसके अलावा हमारे पास जैसे एक शब्द आता है नंदोई, तो नंदोई का ननद वगैरह हो जाएगा स्त्रीलिंग में। वीर का वीरांगना मिल जाता है। आ, कुछ चीजें हैं जो आपका पुल्लिंग स्त्रीलिंग की अगर हम बात करेंगे तो एक शब्द ससुराल शब्द है। ससुराल सामान्यतः हम सोचते हैं कि ससुराल शायद पुल्लिंग शब्द होगा, लेकिन जो practice set में हम लोग हैं लगातार हमने इस चीज के बारे में डिस्कस भी किया हुआ है कि ससुराल आपके पास कैसा शब्द है, स्त्रीलिंग शब्द आपके पास मिल जाएगा। और ऐसे एक शब्द एकांकी है। एकांकी होता है नाटक का एक अंक। जिस तरीके से वो शब्द बना, जिस तरीके से इसका उच्चारण हो सकता है, तो ये इस तरीके ऐसा महसूस होता है कि ये स्त्रीलिंग होना चाहिए, लेकिन एकांकी शब्द क्या है, <clears throat> पुल्लिंग शब्द आपको मिल जाता है, एकांकी लिखा गया, इस तरीके से शुद्ध शब्द आपके पास आ जाता है, ठीक है, ध्यान रखें इनको। फिर आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है कि फल के रूप में आम शब्द किस प्रकार का शब्द है? तो फल के रूप में आम की अगर हम बात करें यहाँ पर, तो ये ऑप्शन आपके पास जो दिए हुए हैं, स्रोत, इतिहास और उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के भेद के हिसाब से दिए हुए हैं, उस आधार पर आम हमारे पास कैसा शब्द है, तद्भव शब्द है, क्योंकि इसका तत्सम रूप हमारे पास क्या मिल जाता है, आम्र मिल जाता है। आगे भी तत्सम तद्भव वाला प्रश्न है, वहां पर बाकी चीजों को देखते हैं। अगला है अनुराग शब्द का विलोम शब्द। सबसे पहले देखो बहुत बेसिक चीजें होती हैं कि हमारे पास भाई अनुराग कोई शब्द नहीं है, पराग का तो वैसे भी नहीं होगा, और विराग शब्द है तो विराग यहां पर इसका क्या हो जाएगा, आंसर मिल जाता है। कुछ विलोम शब्द हम देखते हैं, जैसे माना हमारे पास है अधुनातन है, जैसे अधुनातन का क्या हो जाएगा, पुरातन शब्द आपके पास मिल जाएगा। अवनति का उन्नति मिल जाता है, अवनति का उन्नति, उत्कर्ष का अपकर्ष। चिंतित की बात करेंगे तो चिंतित, अब चिंतित होता है या फिर कोई व्यक्ति निश्चिंत रहता है कि जिसको कोई चिंता ना हो, तो इसका निश्चिंत शब्द आपको क्या मिल जाएगा, विलोम शब्दों में मिल जाता है। दरिद्र, दरिद्र का विलोम शब्द, देखो हमारे पास एक शब्द आता है संपन्न, दरिद्र का आता है संपन्न, संपन्न यानी जो सभी चीजों से संपन्न है। ऐसे ही संपन्न का विपन्न भी मिलेगा, संपदा उसी से बना हुआ संपदा है तो संपदा का विपदा मिल जाएगा, और संपद है उसका विपद शब्द आपको मिल जाएगा। योगी है तो योगी का मिल जाएगा आपको भोगी। ध्यान रखना कि पूछा क्या गया है। अभी हम बात करें किसकी, विलोम शब्दों की। जब योगी की बात करें, योगी में तद्भव पूछा जाता है, योगी का जोगी होगा वो अलग चीज है, ठीक है, यहां पर योगी का भोगी मिल जाएगा। ऐसे ही अगर हमारे पास माना सन्यासी शब्द आता है, सन्यासी, तो सन्यासी का इस अर्थ में क्या है, गृहस्थ मिल जाएगा। और एक शब्द हमारे पास आता है साधु, जो साधु शब्द है इसका वैसे तो आपका चोर शब्द इसका विलोम मिल जाएगा, लेकिन कभी चोर नहीं है माना तो वहां पर आपके पास क्या मिल जाएगा, असाधु इसका विलोम शब्द आपको मिलता है। ऐसे हमारे पास महत्व शब्द है, इसका क्या हो जाएगा, महत्वहीन हो जाएगा, महत्व का महत्वहीन। सघन का विरल हो जाएगा, विरल, और शोक का आपके पास आ जाएगा, शोक का आपका हर्ष आ जाता है। देखो शोक विषाद फिर एक ही चीज है, ध्यान रखना है इसको, ठीक है। हर्ष उल्लास इसका विलोम शब्द आपको मिल जाता है। तो इन चीजों को रिवीजन करेंगे, विलोम पर्यायवाची वगैरह सब रटने की चीजें हैं। और फिर वा का उच्चारण स्थान क्या है, तो वा हमारे पास आपका किसमें, दंतोष्ठ में, जहां पर हमने वा और नुक्ता वाला फा देखा। फिलहाल केवल ऑप्शन की बात करेंगे तो कंठ में हमारे पास स्पर्श व्यंजन वर्गों में का वर्ग आ जाएगा, व्यंजन में ह आ जाता है, स्वरों में हमारे पास यहां पर विसर्ग आ जाएगा और अ आ, ये इसमें शामिल आपको मिल जाते हैं। ओष्ठ की अगर हम यहां पर बात करेंगे तो हमारे पास स्पर्श व्यंजन वर्ग में पा वर्ग आता है और साथ साथ में स्वरों में उ और उ आ जाएगा। फिर मूर्धा की बात करते हैं तो मूर्धा में हमारे पास क्या आ जाएगा, टा वर्ग आ जाता है। टा वर्ग के साथ साथ मूर्धन्य सा और री, रा भी आता है, लेकिन उन सभी की कंडीशन हम पहले भी देख चुके हैं कि भाई जो हमारे पास सरल जन, ये पांच चीजें हैं, सरल जन, तो वैसे तो ये मूल रूप से प्रथम प्राथमिकता है कि ये वर्त्स्य ध्वनियां हैं, वर्त्स्य यानी दंतमूल में है, लेकिन अगर दंतमूल के अलावा हटकर देखें सा, ल और ना, ये आपका दंत्य ध्वनि भी है। और रा की बात करेंगे तो रा किसमें है, मूर्धा में भी आ जाएगा। ये तब की बात है जब आपको दंतमूल वर्त्स्य ना पूछा हो, उसके अलावा अगर हम देखें इनको तो ठीक है। सिक्स है कि कौन सा पर्यायवाची शब्द में सही सुमेलित नहीं है। पुनीत का होता विमल, विमल होना था इसने, विमल नहीं वैसे, ठीक है। तीर का है इशु, बिल्कुल सही है। एक इशु धी आता है, इशु में धी लग जाए तो वो संग्रह करने वाला, वो तर्कस का मिल जाएगा। बात करेंगे उत्सव समारोह आपका देखो ये समानार्थी है। <clears throat> अच्छा ठीक है, समानार्थी बिल्कुल समानार्थी पूछा हुआ था। तो हमारे पास फोर्थ वाला है गिरिजा, गिरिजा की अगर हम बात करें, गिरी का मतलब है पर्वत और जा मतलब जन्म लेने वाली, ठीक है। तो यहां पर यह मिल जाएगा किसका, पार्वती का, ठीक है। ऐसे ही उसी अर्थ में शैल सुता, शैल मतलब पर्वत और हिमालय को निर्धारित करता है, सुता मतलब पुत्री हो जाएगा। जो यहां पर सरस्वती से ऐसे ही कुछ शब्द आता है वो आपके पास आ जाएगा कौन सा, घिरा, ठीक है। थोड़ा सा यहां पर मेन मेन जो चीजें हैं, तीर की बात करें इशू की, तो इसमें हमारे पास क्या है, आ, सायक शब्द आ जाता है, सायक आ जाएगा। यहां पर आपका सिलीमुख, सिलीमुख आ जाता है, नाराज शब्द आ जाएगा, ठीक है। बाकी बाण वगैरह तो आपको पता ही है। सरस्वती में गिरा याद रखना, याद रखने वाली चीजें जो है वो यहां पर आपका विमला आ जाता है, महाश्वेता, ठीक है। यहां पर भारती एक शब्द आता है, ये भी सरस्वती शब्द का पर्यायवाची शब्द आपके पास मिल जाएगा। बाकी वीणादानी, ज्ञानदायिनी, वीणापाणी, ज्ञानदायिनी वगैरह सब आपको पता होना चाहिए ना। चलिए अगला चलते हैं क्वेश्चन नंबर आपका आ, से बनते काटो तो खून नहीं। आ, इस परिप्रेक्ष्य में जो ऑप्शन बने हुए हैं उसका आंसर है शर्मिंदा होना, ठीक है। तो यहां पर क्या है कि आपने पढ़ा ना, जैसे चिकना घना, चिकना घड़ा होना, यानी क्या होना कि बिल्कुल बेइज्जत होना, इस तरीके से कहते हैं ना कि जिसको क्या है किसी चीज का कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तो यहां पर भी कहने का मतलब है काटो तो खून, यानी काटा मतलब जिस पर कोई प्रभाव ना पड़े। लेकिन ध्यान रखना कहीं पर इसका जो प्रश्न बना है उसमें इसका आंसर जो है वो स्तब्ध होना भी है, ठीक है। भय से स्तब्ध होना या डर जाना, इस तरीके से। तो ठीक है, वो जिस तरीके से आपके पास आता है, और बाकी ऑप्शन तो वैसे भी कुछ बन नहीं रहे थे इसमें, इसके अलावा है ना। एट्थ के निम्न में से कौन सी कार्यालय पत्र की विशेषता नहीं है? पहला है चिन्हांकन व अनुच्छेद का समुचित प्रयोग होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। चिन्हांकन यानी विराम चिन्हों का सटीक प्रयोग होना चाहिए। साथ साथ में हम यहां पर देखते हैं कि अनुच्छेद जो पैराग्राफ है, वैसे तो कोशिश ये रहती है कि ये क्या हो, संक्षिप्त में हो, संक्षिप्तता हो, लेकिन फिर भी अगर एक पैराग्राफ से ज्यादा आ रहा तो हर पैराग्राफ को, हर अनुच्छेद, हर आर्टिकल को स्पष्ट करना चाहिए। स्पष्ट करने के लिए ये होता है कि पहले वाला जैसे आपने लिखा महोदय, कॉमा लगा के लिखा, मुझे यह कहने का निर्देश हुआ है। पहले में तो सीक्वेंस नहीं डलता है, लेकिन अगर आपको लगता है कि दूसरे पैराग्राफ तक जाएगा तब दूसरे से आपका क्या है, सीक्वेंस डलेगा। तो ये हमने क्या कर दिया, पैराग्राफ को स्पष्ट कर दिया है, ठीक है। सेकंड, पत्र सामासिक आलंकारिक पद नहीं होना, बिल्कुल इसमें ये सामासिक आलंकारिक पद नहीं होने चाहिए। तीसरा है, संक्षिप्त में बात कर चुका हूँ, प्रभाव उत्पादक यानी प्रभाव जो उत्पन्न करे। और कार्यालय पत्र उद्देश्यपूर्ण शिष्ट भाषा में, बिल्कुल आधिकारिक भाषा में होना चाहिए। इसके अलावा और भी विशेषताएं यहाँ पर आपको मिल जाती हैं कि यहाँ पर क्या है कि आधिकारिक भाषा का प्रयोग होता है। अन्य पुरुष शैली में ये पत्र लिखे जाते हैं। अन्य पुरुष का मतलब जो लिख रहा है और जिसको लिखा जा रहा है उन दोनों का कोई जिक्र नहीं होगा, किसी अन्य घटना विषय वस्तु का इसमें क्या होता है, जिक्र होता है।
सबसे अलग स्थिति के लिए लोकोक्ति, तो ये हो जाएगा तीन लोक से मथुरा न्यारी। पहला बालू से तेल निकालना, तो ये आ जाएगा जो कार्य नहीं हो सकता है वो क्या है, असंभव, तो ये हो जाता है असंभव कार्य। चमड़ी जाए पर दमड़ी न जाए, ठीक है, चमड़ी जाए यानी शारीरिक नुकसान तो हो लेकिन आर्थिक नुकसान ना हो, तो यहां पर आ जाएगा क्या, कंजूसी करना, ठीक है, कंजूसी करना के लिए मुहावरा आपके पास आ जाएगा। फोर्थ है तू डाल डाल मैं पात पात, तो यहां पर आपका मिल जाएगा दोनों चालाक, दोनों चालाक, ठीक है। इनमें से तत्सम शब्द नहीं है, ठीक है, यहां पर बात की गई कि तत्सम शब्द कौन सा नहीं है। सबसे पहले अमलिका की बात करते हैं। अमलिका, अमलिका का इमली शब्द मिलता है, ये तत्सम है और ये तद्भव शब्द है, ठीक है। अवगुण का, बिल्कुल अव का यहां पर क्या हो जाता है, अव, अव हो जाएगा और अणा का ना हो जाता है। देखो इसका जब तद्भव बनाना हो तो क्या हो जाएगा, ओगुण। उबटन की जब हम बात करते हैं तो उबटन शब्द आपका यहां पर इसका आंसर है, क्योंकि ये आपके पास क्या मिल जाएगा तद्भव में, और इसका तत्सम मिलता है आपका उद्वर्तन, ठीक है, उद्वर्तन मिल जाएगा, उबटन उबना किस चीज से इस तरीके से। और गोपाल भी फिर तत्सम है, इसका तद्भव क्या मिल जाएगा, ग्वाल मिल जाता है। ध्यान रखना कहीं पर गोपाल है तो कहीं पर क्या है ये, कहीं पर ये आपके पास क्या मिल जाएगा, गोपालक के रूप में आपका मिल जाता है। कुछ तत्सम तद्भव यहां पर देख लेते हैं। आदर्शिका है, आदर्शिका का मिलता है आपको क्या, आरसी मिल जाएगा, ठीक है। आश्रय है तो आश्रय का आसरा बोलते हैं ना, आसरा देना किस चीज को। श्रृंखला का सांखल। श्रृंगार की बात करेंगे तो श्रृंगार का श्रृंगार बोलते ना, सोलह श्रृंगार वो हो जाएगा। श्रृंगाल की बात करेंगे तो श्रृंगाल का सियार शब्द आपको तद्भव में मिलता है। ये जो यहां पर इस तरीके से लिखी ये तत्सम है, बाकी जो अभी मैं लिख रहा हूं वो आपका <clears throat> तद्भव रूप में है। अनार्य की बात करेंगे तो अनार्य का अनाड़ी मिल जाएगा। अभीर की बात करेंगे तो अभीर का अहीर मिल जाता है, अहीर, ठीक है। ईप्सा का इच्छा, इष्टिका का ईंट मिल जाएगा, इष्टिका का ईंट। अवमूर्ध की बात करेंगे तो ओधा या औंधा बोलते हैं ना, औंधा मुंह यानी उल्टा मुंह, है ना। अखिल का आखा शब्द मिल जाएगा। और ऐसे ही उत्साह की बात करेंगे तो इसका उत्साह शब्द आपको तद्भव के रूप में मिल जाता है, ठीक है। तो भाई फिर से वही कहूंगा, रिवीजन वाली चीजें हैं, रटने वाली चीजें हैं, जितनी हो सकती हैं, जो भी बुक पुस्तक आपके पास है उससे इन चीजों को रटिए, है ना। निम्न में से कौन सा वाक्य सदैव पुल्लिंगवाची रूप में प्रयोग होता है? तो ये होता है गीदड़, <clears throat> ऑप्शन नंबर फोर्थ में गीदड़। साथ साथ में यहां पर आपका चीता हो जाएगा, कौवा शब्द हो जाएगा, कछुआ शब्द हो जाएगा, तोता शब्द है, मच्छर है, ये सारी चीजें आपका अक्सर पुल्लिंगवाची होती है और इनको स्त्रीलिंग प्रयोग करने के लिए इनके साथ मादा जुड़ जाता है, जैसे आपने मादा मच्छर वगैरह पढ़ा होगा। मैना, बुलबुल, मछली, ये हमेशा स्त्रीलिंगवाची है। इनमें हमारे पास और क्या आता है, देखो तितली शब्द आ जाएगा, जूं शब्द आ जाता है, जोंक शब्द आ जाएगा, यहां पर आपका मछली शब्द आ जाता है, मछली, मकड़ी शब्द मिल जाएगा, मक्खी शब्द मिल जाएगा, ये हमेशा स्त्रीलिंग में ध्यान रखना। यहां पर संतान और सवारी, संतान सवारी, ये भी आपके पास किसमें मिल जाएंगे, आपका स्त्रीलिंग रूप में सारे के सारे मिल जाते हैं। अगला आ जाएगा निम्न में से अशुद्ध वर्तनी का उदाहरण, या अशुद्ध वर्तनी आपको छांटनी है। तो देखो हमारे पास वधु नहीं वधु होता है, ये आपका ऑप्शन थर्ड सही हो जाएगा, जो सही नहीं है मतलब, ठीक है। ऐसे ही ध्यान रखना हमारे पास एक शब्द उषा आता है, एक शब्द हमारे पास उष्ण आता है, उष्ण कटिबंधीय वगैरह आप लोगों ने पढ़ा होगा। अगर ऊष्मा की बात करेंगे तो दीर्घ उ, ऐसे ही ऊर्जा की बात करेंगे तो दीर्घ उ हो जाएगा। अगर हम यहां पर हिंदू की बात करते हैं बड़ा उ हो जाएगा। मात्राओं का बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है। अगर मैं भानु शब्द की बात करूंगा तो भानु में छोटा उ है, मधु यहां पर है, वधु आपका बड़ा उ की मात्रा आ जाएगी, ठीक है। तो ये चीजें ना बहुत जरूरी होती हैं। वर्तनी केवल वर्तनी वाले प्रश्न के लिए काम नहीं आएगी, वर्तनी बहुत जगह पर काम आती है, वाक्य शुद्धि में काम आएगी। मैं इन सभी की बात कर रहा हूं, उषा, उष्ण, उष्मा, ऊर्जा, ये तो संधि वगैरह में भी आते हैं। कहीं पर माना लिखा हो कि महा महोष्ण शब्द है, महोष्ण शब्द है, आपको पता क्या यार इसने महा प्लस उष्ण में टूटना है, लेकिन उष्ण लिखते कैसे वो भी पता होना चाहिए, ठीक है। तो ध्यान रखें मैं इन चीजों का। अगला चलते हैं, प्रत्यर्पण शब्द का सही संधि विच्छेद या सही संधि आपको यहां पर पूछी गई थी, संधि कौन सी है, इसका संधि विच्छेद पहले करें तो ये आपका प्रति प्लस अर्पण शब्द आपको मिल जाता है, ठीक है। ए के बाद भिन्न स्वर आने पर देखो या बनता है, बाद वाला सेम रहेगा, इसकी तो मात्रा आ जाएगी और प्रति का प्रत्यय हो जाएगा। यण संधि का आपको यहां पर उदाहरण मिल जाता है। अगला देश निर्वासित में कौन सा कारक है? कारक हो गया, समास हो गया, आपने समास पढ़े होंगे कभी, तत्पुरुष समास, उसको भी कारक के हिसाब से अलग अलग तोड़ा गया। एक शब्द है, आप सोचेंगे यार एक शब्द में कैसे कारक, वो तो वाक्य में होना चाहिए, लेकिन अगर आप इसका विग्रह करोगे तो ये शब्द यहां पर क्या क्या तोड़ेगा, देश से, देश से निर्वासित की बात कर रहे हैं, निर्वासित होना मतलब देश से क्या होना, अलग होना हो जाएगा, तो ये आपका क्या हो जाएगा, अपादान तत्पुरुष या अपादान कारक के रूप में आपका मिल जाता है। जैसे आप बीती, आपने कहा आप बीती, वह आप बीती सुना रहा था, आप बीती यानी जो आप पर बीती हो, मैं पेपर किसमें, अधिकरण में आ जाएगा, ठीक है। दान पेटी, दान के लिए पेटी, के लिए संप्रदान में इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। आपने कहा रोगग्रस्त, ग्रस्त होने का साधन क्या है, रोग, करण, साधन क्या है, करण, ठीक है। हमने कहा अकाल पीड़ित, पीड़ित होने का साधन किससे पीड़ित, अकाल से पीड़ित, तो वो भी करण।
फिफ्टीन है, या मुरली मुरलीधर की अधरान धरी अधरा न धरूंगी, मैं कौन सा अलंकार है? तो भाई यहाँ पर हम देखेंगे तो अधरान और अधरा न, इसको मिलाकर यहाँ पर आपका यमक बनाया गया। इस अधरान का मतलब हो जाता है होठों पर, और इस अधरान का मतलब है होठों पर नहीं। देखो ये ना, ये ना अलग है, इसका अलग से अर्थ आपके पास मिल जाता है। तो यमक अलंकार आपको पता होगा जहां पर शब्दों की आवृत्ति होती है, लेकिन हर बार क्या रहेगा, अर्थ अलग अलग रहता है। इनमें से कौन सी रचना हजारी प्रसाद द्विवेदी की नहीं है? तो यहां पर अगर हम बात करेंगे तो नेताजी कहीं यहां पर इनकी नहीं मिल जाती है, ठीक है। नेताजी कहीं की अगर हम बात करेंगे तो ये मनोहर श्याम जोशी की रचना आपको मिल जाएगी, ठीक है। अगला चलते हैं फिलहाल क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि पुलिस ने कल रात चोर पकड़े, वाक्य में कौन सा वाच्य है? तो ये हम कई बार देख चुके हैं, कर्ता के साथ नई विभक्ति होगी तो सीधे सीधे आंसर क्या हो जाएगा, कर्तृवाच्य आपको मिल जाता है। हालांकि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? पहले दवानल सागर में लगने वाली अग्नि, तो पहला ही गलत हो जाता है क्योंकि दवानल की बात करेंगे तो दवानल में वनाग्नि आ जाती है, यानी वन में लगने वाली अग्नि आ जाएगी। सागर की अगर हम बात करेंगे तो यहां पर आपका बड़वानल आ जाएगा। ऐसे ही हम यहां पर बात करें जठराग्नि की, पेट में लगने वाली अग्नि, या इसी के लिए आपके पास आ सकता है क्या, अन्न को पचाने वाली अग्नि, अन्न को पचाने वाली अग्नि को यहां पर क्या कहा जाता है, जठराग्नि। थर्ड वाला थोड़ा सा ध्यान से देखना, प्रलंब बाहु है जिसकी भुजाएं अधिक लंबी हो, जिसकी भुजाएं घुटने तक हो या घुटनों तक हो, वो आजानुबाहु आपके पास मिल जाता है, ठीक है। और जठराग्नि तो है ही आपके पास दिया हुआ यहाँ पर, ये तो दो दो बार हो गया था, ठीक है। चल हालांकि निम्नलिखित में से योग रूढ़ शब्द कौन सा, तो योग रूढ़ जो है यहाँ पर आपका कौन सा मिल जाएगा, त्रिलोचन, तीन लोचन से बना लेकिन शिव जी का अर्थ देता है। कुर्सी फूल की बात करेंगे तो ये मूल शब्द है, रचना के आधार पर हमने रचना, बनावट और व्युत्पत्ति के आधार पर रूढ़ यौगिक और योग रूढ़ शब्द देखे, उनमें से मूल या रूढ़ शब्द मिल जाएगा दोनों। सेनापति, तो ये आपके पास कैसा शब्द है, ये यौगिक शब्द आपके पास मिल जाता है। ट्वेंटी निम्नलिखित में से कौन सा विलोमार्थी शब्द में सही सुमेलित नहीं है? निंदा का स्तुति बिल्कुल सही है। आदि का, देखो आदि का होता है अंत, अथ और आदि प्रारंभ का ही अर्थ देते हैं, अथ का फिर इति आ जाएगा, इति, इति श्री आपने सुना होगा, इति श्री मतलब समाप्त, श्री गणेश मतलब क्या हो जाएगा, कार्य प्रारंभ करना। बाकी तो ठीक है, ज्यादा इसमें कुछ है नहीं। हाँ अगला ट्वेंटी वन चल यहाँ पर, हाँ ठीक है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं, तो स्क्रीन पर जो भी चीज़ें हैं देखो इन चीज़ों को, रटो इन चीज़ों को। बाकी पीडीएफ तो आपको एप्लीकेशन में मिल ही रही है जहाँ पर आपने देखा है ना। आगे जो एसआई वगैरह के लिए जो भी सारे और लेखक हैं बाकी एनसीईआरटी वाले, उनको भी उसमें शामिल किया जा रहा है जल्दी से। काव्य में अनामिका, ये अनामिका प्रथम है जिसमें बादल राग दिया हुआ है, ठीक है। और अगर हम बात करें अनामिका द्वितीय की, तो इसमें सरोज स्मृति, हिंदी साहित्य का पहला स्मृति ग्रंथ इसको माना जाता है, अपनी पुत्री, पुत्री के याद में इन्होंने लिखा है। और राम की शक्ति पूजा। बाकी परिमल, गीतिका, कुकुरमत्ता, नए पत्ते, उत्साह, बादल का आह्वान गीत के रूप में ये एनसीईआरटी में चैप्टर है और ये भी एक कविता है, अट नहीं रही है।
अब जिन्होंने ये पढ़ा है तो भाई आपने जरूर अभी आपका कुछ पंक्तियां आई थी पेपर में तो वो भी कर दिया होगा, और उस पीडीएफ से ना बाहर नहीं पूछी गई हैं रचनाएं अभी तक, केवल दो पेज हैं, ठीक है। हाँ, कुछ लेखक के बारे में कुछ विशेष चीज़ें ऐसे पंक्तियां आ जाएं तो थोड़ा बहुत आपको पढ़नी पड़ेंगी, लेकिन स्पेशली अगर डायरेक्टली कोई रचना पूछी गई है उस पीडीएफ से बाहर नहीं मिलने वाली, ठीक है। रानी और कहानी, तुलसीदास, अणिमा, बेला, अर्चना, ये तो ठीक है। बाकी हाँ, इससे ज़्यादा ना, इससे नीचे ज़्यादा महत्वपूर्ण है भी नहीं, क्योंकि इनका जो नाम है ना वो आपका पद्य में दिया हुआ है, तो हमें केवल बस कविताएं पढ़नी है, ठीक है। फिर भी बिल्लेश्वर बकरिया उपन्यास मिल जाएगा, और अन्य में चतुरी चमार, प्रभावती, चोटी की पकड़, काले कारनामे और पत्रिका में सुधा समन में मतवाला आपने इसको देखा है, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास जो जूही की कली है, ऑप्शन ये आपका यहाँ पर जूही की कली रचना है, ये मुक्तक छंद की पहली रचना है। छंद शायद पढ़े होंगे आपने, लेकिन फिर भी मुक्तक छंद ऐसे छंद होते हैं जिनमें मात्राओं और वर्णों का कोई बंधन नहीं होता है। छंद में आपने दो छंद पढ़े होंगे ना, वार्णिक जिसमें वर्ण गिने जा रहे हैं और मात्रिक जिसमें मात्राएं गिनी जाती थी, गुरु मात्रा, लघु मात्रा आपने पढ़ा होगा जिन्होंने पढ़ा है, ठीक है। नहीं पढ़ा है कोई परेशान होने वाली जरूरत नहीं है। ट्वेंटी वन है, सुमेलित नहीं है, फिर से आपका यहाँ पर सुमेलित वाले यानी पर्वत चोटी के आधार पर यहाँ पर आपके पास दिया हुआ है, तो इसका दूनागिरी तो बिल्कुल सही है, माणा। चौखंबा की बात करें तीसरा वाला आंसर हो जाएगा, ये सात हजार एक सौ अड़तीस मीटर आपके पास आ जाएगा। अगर मैं इकहत्तर बीस की यहाँ पर बात करता हूँ तो इकहत्तर बीस किसकी मिल जाएगी, त्रिशूल पर्वत की ऊंचाई आपको मिल जाती है। अगला ऋषि गंगा, गणेश गंगा, गिरथी, क्योगाड़ सहायक नदियां हैं, ये नदियां हो जाएंगी आपके पास यहाँ पर किसकी, ऑप्शन नंबर सेकंड पश्चिमी धौली गंगा की। पूर्वी धौली की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर आप सभी को पता है लिस्सर यानी लिस्सर यांग की हो जाएगा, कंचुतिच, ठीक है, नानदारमा वगैरह यहाँ पर आपका क्या है मिल जाएंगे, सेला यांगटी वगैरह आपने पढ़ी होंगी। गोरी गंगा, काली गंगा के साथ आपका जोलजी में सरयू की सहायक नदियां, पिछले पेपर में हमने डिटेल में देखा है सरयू को। गरुण गंगा आपका बैजनाथ में, बागेश्वर में गोमती संगम बनाती है इससे, फिर आगे ये इसी नाम से जाती है कि सरयू नाम से। और रामेश्वरम या रामेश्वर तीर्थ में रामेश पूर्वी रामगंगा से संगम बनाती है, फिर आगे काली में मिलती है पंचेश्वर में, जहां पर पंचेश्वर बांध वगैरह का जो निर्माण है वो प्रस्तावित है भारत नेपाल सरकार के बीच में, आप लोगों ने पढ़ा होगा इसके बारे में। अरे राजकीय उद्यान चौबटिया में हिल फ्रूट रिसर्च स्टेशन की स्थापना, हिल फ्रूट रिसर्च स्टेशन आपका 1932 आ जाता है, और एक आपके पास टेम्परेट फ्रूट रिसर्च स्टेशन आता है, ठीक है। टेम्परेट फ्रूट रिसर्च स्टेशन अगर आएगा तो 1934 में ही आपके पास यहाँ पर मिल जाता है। हाँ, थोड़ा सा यहाँ पर बात करें राजकीय उद्यान या चौबटिया उद्यान की अगर हम बात करेंगे, चौबटिया उद्यान आपका 1869 में इसकी स्थापना की गई है और डब्ल्यू क्रो के नेतृत्व में, डब्ल्यू क्रो के को इसका यहाँ पर क्या है अधीक्षक यानी प्रमुख बनाया गया। 1909 में भी बागवानी से संबंधित हमारे पास कुमाऊं गवर्नमेंट गार्डन आ जाता है और इसके प्रमुख यहाँ पर नॉर्मन गिल को बनाया गया था। वही नॉर्मन गिल जिनके इस बागवानी के कार्यकाल को कुमाऊं में बागवानी का स्वर्णकाल भी कहा जाता है।
आगे हम देखते हैं तो इन्हीं के द्वारा बेलाडोना की खेती, वैसे तो परीक्षा वाणी में 1903 है, लेकिन 1910 भी जहां पर है वो 1910 में नॉर्मन गिल के द्वारा उसको कुमाऊं क्षेत्र में शुरू किया गया था। और लॉन्ग कीपर नाम से एक आलू की सबसे प्रसिद्ध किस्म आती है कुमाऊं क्षेत्र में, लॉन्ग कीपर। तो ये लॉन्ग कीपर किस्म थी किसकी? आलू की, जो नॉर्मन गिल कुमाऊं लाए थे। 1906 में पौड़ी में बद्री केदार प्रेस की स्थापना किसके द्वारा की गई है? तो बद्री केदार प्रेस यहां पर आपका विशालमणि थपलियाल की मिल जाती है। इनमें से कुंवर सिंह कर्मठ जो है इनकी 1936 में लैंसडाउन में इन्होंने क्या किया, लैंसडाउन में कालेश्वर प्रेस की स्थापना की है, ठीक है। लैंसडाउन में कालेश्वर प्रेस की यहां पर स्थापना की गई है। थोड़ा सा कुछ और चीजें हैं, जैसे हम बात करें तिरपन नेत्र सिंह रावत, इनका एक यात्रा वृत्तांत मिलता है पत्थर और पानी, पत्थर और पानी नाम से यात्रा वृत्तांत मिलता है। ज्यादा वैसे महत्वपूर्ण तो नहीं है, बस फिर भी। ललिता चंदोला, ये विश्वम्भर दत्त चंदोला की पुत्री, ऐसा कुछ मिलता है। और इन्होंने गढ़वाली पत्रकारिता का पितामह पीताम्बर दत्त, जो यहाँ पर आपका क्या है चंदोला जो थे विश्वम्भर, हाँ सॉरी विश्वम्भर दत्त चंदोला, उनकी जीवनी लिखी है मतलब, ठीक है। तो ठीक है, ज्यादा कुछ है नहीं इसमें वैसे। अगला, कत्यूरी काल में जीविकोपार्जन हेतु निजी भूमि को कहा जाता था। जो निजी भूमि है वो आपका वृत्ति है। जीविकोपार्जन की बात कही और जीविका को ही वृत्ति शब्द मिलता है। बोलता ना क्या वृत्ति है उसकी, क्या जीविका है, जो कार्य सरकारी नौकरी जैसा आप लगे हो तैयारी में है ना, तो वो जब नौकरी मिल जाएगी वो आपकी वृत्ति है, यानी जीविका, आजीविका वगैरह उसको कह सकते हो। पल्लिका होता है गांव, छोटे गांव को कहा गया, गांव की भूमि को पल्लिका कहा गया। कर्मांत की बात करेंगे तो कर्मांत क्या थी? कर्मांत खनिज युक्त भूमि थी, ठीक है। खनिज युक्त भूमि आपका कर्मांत आ जाएगी। और शरण क्या आ जाएगी? जहां पर आपका भवन निर्माण है, ठीक है। भवनों वाली भूमि आपके पास यहां पर क्या मिल जाएगी? शरण मिल जाती है। राज्य में मुकदमों के शीघ्र निपटारे हेतु फास्ट ट्रैक अदालतों की स्थापना कब की गई? तो राज्य में 2001 में 45 फास्ट ट्रैक कोर्ट आपका कोर्ट बनाए गए। और फास्ट ट्रैक कोर्ट इसलिए बनाए गए ताकि जो भी केसेस वगैरह हैं उनको क्या है शीघ्रता से उनका निपटान हो सके। सत्ताईस हिम तेंदुआ की सुरक्षा हेतु स्नो लेपर्ड योजना किस वर्ष आई, किस वर्ष जो है आपका शुरू हुई? तो स्नो लेपर्ड की अगर हम यहां पर बात करते हैं तो ये योजना आपके पास मिल जाती है ऑप्शन नंबर नब्बे इक्यानवे में, ऑप्शन नंबर थर्ड में। अगर हम ऑप्शन फर्स्ट की बात, क्योंकि यहाँ पर दो चीजें कंफ्यूज करती है, नब्बे इक्यानवे तो ठीक है ये है, लेकिन इक्यानवे बयानवे की अगर हम यहाँ पर बात करेंगे तो इसमें आपके पास टाइगर वॉच आ जाती है, ठीक है। तो सन के हिसाब से ध्यान रखना, पहले आपके पास क्या है हिम तेंदुआ स्नो लेपर्ड वाला है और उसके बाद टाइगर वॉच आपको मिल जाएगी। ऐसे ही हमने यहाँ पर एक कस्तूरी मृग से संबंधित देखा, कस्तूरी मृग फार्म योजना, ठीक है। कस्तूरी मृग फार्म योजना की बात करेंगे तो मुझे पता है कि सभी को कांचला खर्क तो याद होना ही चाहिए। कांचला खर्क मृग प्रजनन एवं संरक्षण केंद्र जो कि कब था, उन्नीस सौ बयासी का। लेकिन इसी से जस्ट पहले 1980-81 में इस योजना को शुरू किया जाता है और फिर इसी योजना के ही तहत आपका उन्नीस सौ बयासी में कांचला खर्क चमोली में कस्तूरी मृग प्रजनन एवं संरक्षण केंद्र की स्थापना की जाती है। हालांकि देहरादून के समीप, देहरादून के, के मसूरी के समीप स्थित महगांव और कियारकुली में किस खनिज के लिए, मतलब ये क्षेत्र किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो यहां पर आपका खड़िया के लिए मिल जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड में, ठीक है। अगर हम डोलोमाइट की बात करेंगे तो डोलोमाइट आपका दून, टिहरी व पिथौरागढ़ इन जनपदों में मुख्य रूप से पाया जाता है। फास्फोराइट की बात करेंगे, पिछले किसी पेपर में आपने टिहरी का रजगेवा क्षेत्र देखा होगा, रजगेवा मिल जाएगा। मैग्नेसाइट के लिए देखो, मैग्नेसाइट कारखाना तो वैसे आपका चंडाक और झिरोली में है। चंडाक पिथौरागढ़ में हो जाएगा जहां पर आपने बंदरबाड़ा भी पढ़ा राज्य का पहला, और झिरोली हो जाएगा अल्मोड़ा में। इसके अलावा अगर हम बात करेंगे तो हमने आपका जोशीमठ तपोवन क्षेत्र में आ, भी आपका क्या देखा है, मैग्नेसाइट वगैरह के लिए क्षेत्र देखे हैं, ठीक है। वैसे चमोली का देवलधार वगैरह आ जाएगा, पोखरी क्षेत्र आ जाता है आपका रुद्रप्रयाग से लगा हुआ जो चमोली का क्षेत्र है। पोखरी की अगर हम बात करेंगे तो पोखरी तो तांबे वगैरह के लिए भी, ठीक है, नागनाथ पोखरी वगैरह हमने तांबा वगैरह के लिए भी देखा और मैग्नेसाइट भी। बंधु नामक मासिक पत्रिका का प्रकाशन किसके द्वारा किया गया? बंधु नामक, देखो वैसे तो आपने पढ़ी होंगी ना सब चीजें, अब बंधु नया लग रहा है लेकिन यहाँ पर एक नाम भी नया लग रहा है भाई जो पत्रकार था थोड़ा सा, तो राम सिंह धोनी यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। जयदत्त वेला की अगर हम बात करेंगे तो इनका प्रजाबंधु यहाँ पर मिल जाता है। सदानंद कुकरेती की बात करेंगे तो विशाल कीर्ति मिल जाएगा, ठीक है, विशाल कीर्ति। और विक्टर मोहन जोशी की बात करेंगे तो विक्टर मोहन जोशी का जो है आपके पास क्या था, उन्नीस सौ तीस में स्वाधीन प्रजा, स्वाधीन प्रजा नामक समाचार पत्र उन्होंने क्या किया था, शुरू किया था। अरे जखोली मेले का आयोजन किस जनपद में होता है? देखो जखोली मेले की अगर हम बात करेंगे तो जखोली मेला होता है आपका कहां पर, देहरादून जनपद में, चकराता क्षेत्र में है। लेकिन जो रुद्रप्रयाग जिन लोगों ने किया वो जाख मेला है। हाँ, अगर हम बात करें जरूर कि जखोली ब्लॉक कहाँ पर है तो वो तब रुद्रप्रयाग में है, लेकिन जखोली मेला अगर आपके पास आता है तो जखोली मेला चकराता क्षेत्र देहरादून में, जाख मेला हो जाएगा रुद्रप्रयाग में। कई सारे मेले और भी आप लोगों ने लगातार पढ़े होंगे, जैसे गिंदी खकोटी उत्सव है, गिंदी का मेला पौड़ी में हो जाएगा। भुवनेश्वरी मंदिर और भुवनेश्वरी मेला भी आपका कहां पर, पौड़ी में मिल जाता है, ठीक है। हमारे पास एक मिलता है बोरी मेला, थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है, बहुत सारे लोगों को पता नहीं क्यों रहता है भले, लेकिन बोरी मेला है तो बोरी आपका कहाँ पर हो जाएगा? चमोली में, वाणगांव में। और अगर बोरानी मेला है तो बोरानी कहाँ पर? पिथौरागढ़ में। ऐसे ही चौपकिया हो जाएगा पिथौरागढ़ में, चोमू आएगा तो चंपावत में मिल जाएगा। हमने रानी बाग, रामबाग और रामडोला मेला लगातार पिछले पेपर में देखेंगे भाई रानी बाग तो आपका नैनीताल में हो जाएगा, रामबाग दिनेशपुर ऊधम सिंह नगर में, और अगर आपके पास रामडोला मेला आता है तो ये खटीमा में आयोजित होता है। अलग कपिलेश्वर महादेव मंदिर किस जनपद में स्थित है? वैसे तो देखो जो इस तरीके से मंदिरों की अगर हम बात करेंगे ना, कपिलेश्वर मंदिर से अल्मोड़ा और पिथौरागढ़ दोनों में है, ठीक है। फिलहाल जो मुख्य मंदिर आपका पिथौरागढ़ में है, देखना कभी इस तरीके से ऑप्शन ना हो, अल्मोड़ा हो तो अल्मोड़ा में भी ये मंदिर आपका मिल जाता है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए, बाकी मंदिरों से कुछ चीज़ें बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करती हैं, हमने पिछले पेपरों में भी देखी हैं, जिनमें हमने भुवनेश्वरी मंदिर भी देखा था, पौड़ी की भी हमने बात करी, श्री भुवनेश्वरी महिला आश्रम आएगा तो अंजनी टिहरी में, लेकिन पुराणों में किस मंदिर को भुवनेश्वरी शक्तिपीठ कहा गया है तो वो फिर आपका कौन सा चंद्रबदनी मंदिर आपके पास मिल जाता है। ऐसे में महिषासुर मर्दिनी नाम से देखते भाई, महिषासुर मर्दिनी की अगर मूर्ति आएगी तो चंबा है, महिषासुर मर्दिनी शक्तिपीठ अगर आता है तो हाट कालिंका को कहा गया, और अगर महिष मर्दिनी आता है तो वो देवलगढ़ में मिल जाएगा। तो ऐसे कई सारे मंदिर आपके पास मिल जाते हैं जो थोड़ा सा कंफ्यूज कर सकते हैं आपको। जैसे पाषाण देवी की बात करेंगे, पाषाण देवी, तो पाषाण देवी आपका कहाँ पर है? नैनीताल में। ऐसे अगर पाताल देवी, पाताल देवी की बात करेंगे तो पाताल देवी आपका अल्मोड़ा में मिल जाएगा। और अगर यहां पर एक पाषाण देवी, पाषाण देवी या इसी को गुरना माता, गुरना माता मंदिर, ये आपका हो जाएगा कहां पर? पिथौरागढ़ में, ठीक है। आ, कहीं पर फिर से देखो मंदिर तो मैंने कहा कि बहुत सारे देखो एक नाम से हो सकते हैं, ठीक है। कहीं पर गुरना माई जो है चंपावत में भी है, लेकिन गुरना माता पाषाण देवी के नाम से इस तरीके से आएगा तो पिथौरागढ़ में। हालांकि राज्य में शुभ कार्यों में बुरी आत्माओं से रक्षा के लिए किस प्रकार का चित्रांकन किया जाता है, तो ये आपका ऑप्शन नंबर फोर शो मिलता है। गोदना की अगर हम बात करेंगे तो भाई ऑप्शन फर्स्ट आंसर ये है, गोदना आपका क्या है? शरीर पर, शरीर पर गोदे जाने वाले चित्रों को गोदना कहा गया है, ठीक है। खोड़िया की बात करेंगे तो खोड़िया जो है आपका मंडप पर बनने वाले स्थला मतलब आकृतियां हो जाएंगी चित्रकला वगैरह में। और माली की बात करेंगे तो माली कहाँ पर है? प्रवेश द्वार में, ठीक है, प्रवेश द्वार पर माली आपके पास मिल जाती है। उत्तरांचल राज्य के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो सभी को पता है वर्तमान में कौन है, है ना, रितु बाहरी मिल जाते हैं, प्रथम प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश है, बहुत महत्वपूर्ण चीजें हैं, ठीक है। राधा रतूड़ी भी प्रथम महिला महासचिव, सॉरी प्रथम महिला मुख्य सचिव वगैरह आपके पास अभी वर्तमान में है। आगे चलेंगे, उत्तराखंड मूल्य वर्धित कर लागू करने वाला देश का कौन सा राज्य रहा है? तो ये आपका देश का बाईसवां राज्य रहा है, एक अक्टूबर 2005 को जो है वैल्यू एडेड टैक्स जो आपका वैट है उसको राज्य में लागू किया गया है। निम्न में गोपेश्वर त्रिशूल लेख में किसका उल्लेख नहीं मिलता है? गोपेश्वर त्रिशूल लेख की अगर हम बात करेंगे <clears throat> वहां पर हमें मिलता है कि गणपति नाग ने इस मंदिर को बनाया था, जिसमें स्कंद नाग, विभु नाग और अंशुनाग, इन चारों का यहाँ पर क्या आपका जिक्र मिलता है। ठीक है, तो चार शासकों का यहाँ पर आपको जिक्र मिलता है, तो वो आपके पास है। हालांकि निम्नलिखित में से सही नहीं है, तो जो सही नहीं है अंकुरा सुशील हो जाएगा, अंकुरा या कहीं पर भंकोरा, अब देखो बस लिखने में गड़बड़ चीजें हो रखी हैं। बिणाई की बात करेंगे तो बिणाई आपका कैसा है, ये धातु वाद्य में आपके पास आ जाएगा। ठीक है, देखो सुशील का मतलब होता है फूंक से बजाए जाने वाले। ठीक है, फूंक से बजाने जाने वाले हमने नाद देखा, नाद का मतलब फूंक से कंपन वगैरह भी होता है ना। यहाँ पर आपका शंख हो जाएगा, रणसिंगा हो जाएगा, भंकुरा हो जाएगा, तुरही हो जाएगा, आपका बांसुरी हो जाएगा, अलगोजा, जौला, मुरली, ये सब आपका सुशीर में है। ठीक है, मसकविन वगैरह सुशीर में। चर्म वाद्य में हमने सैया की बात करी है, हुड़के का छोटा रूप है, हुड़का ध्यान रखना यहाँ पर आपका, एक मुरियो ध्यान रखना, कई बार बता रखा है, चरियो गले का आभूषण है, मुरियो एक आपका क्या है यहाँ पर आपका चर्म वाद्य मिल जाता है। इसके अलावा भी हम देखते हैं कि हमारे पास चर्म में डोर मिल जाएगा, ढोल, दमाऊ, ढफली वगैरह मिल जाता है। झांझ है घन वाद्य में, घन की बात करेंगे अगर और, तो घन में हमने विणाई यानी घन धातु एक ही ध्यान रखना, ठीक है, विणाई हो जाएगा। इसमें हमारे पास चिमटा आ जाता है, घंटी आ जाएगा, हमारे पास कांसे की थाली आ जाती है, मंजीरा आ जाएगा आपका, खंजड़ी आ जाएगा, कंसेरी, कंसेरी का बड़ा रूपी झांझ आपके पास हो जाता है, बड़े कांसे की प्लेट जो होती है उनको आपस में बजाया जाता है। राज्य में कार्तिकेय गुफा कहाँ स्थित है? जो कार्तिकेय गुफा राज्य में मिलती है वो आपका है ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ, लाखा मंडल में। ठीक है, बाकी बात करेंगे तो मालपा तो खैर ज़्यादा कुछ है नहीं, मालपा पिथौरागढ़ में है। और यहाँ पर आपने देखा कि अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे में क्या है, भूस्खलन वगैरह के लिए जाना जाता है गंगोलीहाट पिथौरागढ़ में। गंगोलीहाट में वैसे गंगवाली गुफा मिलती है। देवलगढ़ की बात करेंगे तो यहाँ पर आपका नाथ सिद्धों की गुफाएं हैं, नाथ सिद्धों की गुफाएं आपका देवलगढ़ में। ठीक है, हमने शंकर या शंकराचार्य गुफा देखा देवप्रयाग में, से वामन गुहा आएगा देवप्रयाग में, वामन गुहा भित्तिलेख पता है ना, सहजपाल के काल के जो हमने यहाँ पर पढ़े थे। ठीक है, इसके अलावा अगर हम यहाँ पर देखें तो आ, कई सारे जैसे कंफ्यूजन जो चीज़ों में होता है, विश्वनाथ मंदिर हमारे पास आता था उत्तरकाशी में, लेकिन विश्वनाथ गुफा अगर आती है तो वो टिहरी जनपद में हो जाएगा। लेकिन ये भी है कि अगर विश्वनाथ और अर्धनारीश्वर दोनों मंदिर एक साथ पूछे जाएं तो वो आपका रुद्रप्रयाग गुप्तकाशी में मिल जाएंगे।
अड़तीस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे में संयुक्त उत्तराखंड राज्य मोर्चा का गठन किसने किया था? संयुक्त उत्तराखंड राज्य मोर्चा गठन की अगर हम बात करेंगे तो उसमें Bahadur Ram Tamta option number first आपको मिल जाते हैं, ठीक है। और पीसी जोशी की अगर हम बात करेंगे तो तीन अक्टूबर <clears throat> 1970 में कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा यहाँ पर आपके पास आया है, कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा। इंद्रमणि बडोनी तो आपको पता ही है, लगातार इंदिरा उत्तराखंड की गांधी वगैरह भी इनको कहा जाता है। ऋषि बल्लभ सुंदरियाल नाइनटीन सिक्सटी एट में यहाँ पर आपने इसके में या इसके बाद लगातार देखा होगा कि दिल्ली में बोट क्लब का घेराव वगैरह किया गया था। <clears throat> इन्होंने उन्नीस सौ अड़सठ में दिल्ली में प्रवासी उत्तराखंडियों के साथ जो है आपका क्या किया था, प्रदर्शन किया था, पृथक राज्य की मांग यहाँ पर दिल्ली में रखी थी। किस चंद शासक ने राज्य की पश्चिमी सीमा की सुरक्षा हेतु भीम ताल में किले का निर्माण करवाया तथा बारामंडल, पाली व छकाता तक राज्य का विस्तार किया? तो ये आपके पास यहाँ पर ऑप्शन नंबर फर्स्ट त्रिलोकचंद आ जाता है, ठीक है। <clears throat> ज्ञानचंद को फिलहाल अगर हम गरुड़ गरुड़ समझा था तो गरुड़ तो कौन था जो सबसे लंबा कार्यकाल वगैरह हम पढ़ चुके थे, गरुड़ ज्ञानचंद या ज्ञानचंद द्वितीय, सॉरी गरुड़ हो चुका है। ज्ञानचंद द्वितीय की बात करें तो यहाँ पर जो है मेन चीज आपके पास क्या आ जाती है कि बधानगढ़ से बधानगढ़ से नंदा देवी की स्वर्ण प्रतिमा कौन लाया था, तब आंसर आ जाएगा आपका ज्ञानचंद द्वितीय। वैसे तो आप सभी को पता है कि जो बाज बहादुर चंद, बाज बहादुर चंद ने क्या किया था, यहाँ पर आपका मूर्ति लाए थे और नंदा देवी मंदिर का इन्होंने क्या किया था, यहाँ पर निर्माण किया था, ठीक है। दूसरे अगर हम यहाँ पर बात करेंगे तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन अगर स्वर्ण प्रतिमा से आएगा तब ज्ञानचंद द्वितीय, ठीक है। भीष्मचंद अल्मोड़ा को सबसे पहले राजधानी के रूप में बसाने का इन्होंने प्रयास किया था। यहाँ पर आपने पढ़ा होगा कि जब यहाँ पर आलमगीर नगर दुर्ग या फिर आपका खगमरा का कोट आपने पढ़ा होगा, खगमरा किला बनाया जा रहा था, क्योंकि भाई राजा बनाएगा किसी नगर को, नया राजधानी बनाएगा तो किले का निर्माण होगा, किला यानी जो राजधानी वगैरह होती थी, है ना, तो उसका निर्माण यहाँ पर किया जा रहा था। और इसी बीच में गजू वाठिंगा, कोई स्थानीय गढ़पति रहते हैं, गजू वाठिंगा क्या करते हैं, भीष्मचंद की हत्या कर देते हैं। भीष्मचंद का पुत्र बालो कल्याणचंद जो कि उस समय आपका सौर सीरा क्षेत्र में अभियान पर रहता है, वापस जब उसको ये सूचना प्राप्त होती है वापस आके अल्मोड़ा आकर पहले क्या करता है, गजू वाठिंगा की हत्या करता है, फिर पिता के जो आपका इच्छा थी यानी राजधानी को अल्मोड़ा बसाता है। पंद्रह सौ तिरसठ में आप सभी लोगों ने पढ़ा होगा कि अल्मोड़ा की स्थापना कर राजधानी अल्मोड़ा लाई जाती बालू कल्याणचंद के द्वारा। राजा था उस उनकी संरक्षिका के संबंध में कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो पहले वाला ही सही नहीं है, ये हमने पिछले पेपर में भी पढ़ा था कि प्रदीप शाह की जो संरक्षिका थी वो थी आपका कौन, आ, जिया कनकदी, ठीक है, जिया कनकदी यहाँ पर मिल जाती है। और महारानी गुलेरिया की बात करेंगे तो कीर्ति शाह की संरक्षिका के रूप में महारानी गुलेरिया का जो है आपको यहाँ पर क्या है नाम मिलता है।
हालांकि इस वर्ष कमिश्नर ट्रेल ने नौ तहसीलों को अल्मोड़ा में मिलाकर इस नई तहसील को हुजूर तहसील नाम दिया था। अब यहाँ पर क्या है कि जो हमारे पास क्या मिलता है, और गार्डनर का कार्यकाल मिलता है 1815 में। तो 1815 में कुमाऊं क्षेत्र में कुल नौ तहसीलें थी और उन नौ तहसीलों को हुजूर तहसील नाम दिया गया आपका किसके काल में, जो ट्रेल के काल में आपके पास यहाँ पर आ जाता है ऑप्शन नंबर फोर्थ में। क्योंकि देखो 1816 में जो बंदोबस्त वगैरह किया गया था ना, उस बंदोबस्त में यहाँ पर आपका इसको हुजूर तहसील नाम दिया गया और एक ही तहसील इसको यहाँ पर मिलाकर बनाया गया नौ तहसीलों को। लेकिन हम 1823 में क्या देखते हैं कि 1823 में अब चार तहसीलें यहाँ पर आपका बनाई गई थी। एक आपके पास हुजूर तहसील थी, एक कुमाऊं की मतलब काली कुमाऊं क्षेत्र की मिल जाएगी, एक चांदपुरगढ़ की, ठीक है, और एक श्रीनगर। ये चार तहसीलें यहाँ पर आपका क्या है स्थापित की जाती हैं। चार तहसीलों को यहाँ पर स्थापना मिल जाती है। आगे फिर ये बढ़ती रहती है। निम्नलिखित में से कौन सी तहसील अनुसूचित जाति है? अच्छा, ये तहसील नहीं थी वैसे ही आपका यहाँ पर सही कर दिया गया था, इसको विधानसभा सीट कर दिया गया था। तो वो चकराता थी जो कि अनुसूचित जाति के लिए नहीं जनजाति के लिए थी, और जनजाति याद होनी चाहिए चकराता और नानकमत्ता दो क्षेत्र। हाँ, एससी की जब हम बात करते हैं तो हमारे पास कितने थर्टीन है, कभी फोर्टीन हो जाते हैं जब हम परीक्षावाणी पढ़ते हैं, पीछे गिनते हैं तो भाई परीक्षावाणी फिलहाल जो श्रीनगर वाली सीट है वो आपका सामान्य सीट में उसको गिनना तो, तो आपका सही हो जाएगी संख्या तेरह है ना। सुमेलित नहीं है। 2011 की जनगणना के अनुसार हमें यहाँ पर बताया गया है। तो अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो आपके पास राज्य में पुरुष साक्षरता दर सतासी चालीस से बिल्कुल सही है। आ, महिला साक्षरता की बात करेंगे तो महिला साक्षरता यहाँ पर कितनी मिल जाएगी, सत्तर प्रतिशत। पुरुष साक्षरता में आपके पास कितना तेरहवां स्थान मिल जाएगा, महिला साक्षरता में आपके पास कितना है बीसवां स्थान आपको मिल जाता है, ठीक है। ऑल ओवर देखें तो सत्रहवां। राज्य में अगर हम बात करें लिंगानुपात तो नौ सौ तिरसठ है, ठीक है। और लिंगानुपात में तेरहवां स्थान मिल जाएगा। लिंगानुपात की बात करेंगे तो सर्वाधिक लिंगानुपात आपके पास कहां पर है, अल्मोड़ा में, चाहे वो आपका वयस्क का हो चाहे शिशु का हो अल्मोड़ा में। लेकिन सबसे कम वयस्क में हरिद्वार आ जाएगा और शिशु में सबसे कम पिथौरागढ़ में। राज्य का जनघनत्व तो ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, वन एटी नाइन आपको जनघनत्व यहाँ पर मिल जाएगा। और जनघनत्व में राज्य का पच्चीसवां स्थान है। सर्वाधिक जनघनत्व फिर आपका कहाँ पर हो जाएगा, हरिद्वार में, और सबसे कम हो जाएगा उत्तरकाशी में। राष्ट्रीय औसत दस क्या वृद्धि दर, वैसे ये भी गलत है क्योंकि इसका जो है ना आपका यहाँ पर सत्तर दशमलव सत्तर दशमलव सत्तर भी मिल रहा है, ठीक है। तो देख लेना आपका नई वाणी में तो इसका वैसे ही आपका सत्रह सत्तर है, तो ध्यान रख लेना, ठीक है। जो भी कुछ हो आपका थोड़ा इसको चेक कर लेना। अगला है इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है, ठीक है। वैसे इसको है ठीक है, जो सुमेलित है कर दिया था इसको, ठीक है। राज्य जल नीति की अगर हम बात करेंगे तो राज्य जल नीति 2019 में है। हिमालय दर्शन योजना 2015 की हो जाएगी। एक हिमालय दर्शन हेली सेवा है जो कि अक्टूबर 2022 को मसूरी जॉर्ज एवरेस्ट से शुरू की गई है, ठीक है। फोर, थर्ड वाला बिल्कुल सही, मेरा पहाड़ मेरा धन मेरे मेरा वाली सारी चीज़ें आपको यहीं पर मिल जाएंगी। पर्यावरण मित्र योजना 2006 श्रीनगर से यहाँ पर आपका एसडीएम जो थे हरक सिंह रावत, उनके द्वारा किया गया, ठीक है। वो हरक सिंह रावत एक नेताजी भी हैं, लेकिन उनके द्वारा नहीं था, यहाँ पर कोई प्रशासनिक अधिकारी थे उनके द्वारा था, ठीक हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसमें उत्तराखंड देश का पहला राज्य बना है? तो ये बना है ऑप्शन नंबर फोर्थ में। उत्तराखंड ने महिलाओं को संपत्ति का अधिकार दिया है, इसके लिए आपका यहाँ पर क्या है 2021 में इसको अधिनियमित किया गया है, तो इसको ध्यान रख लेना। नकल विरोधी कानून में दूसरा, क्योंकि पहले में राजस्थान है, ठीक है। शौचालय मुक्त में फोर्थ मिल जाएगा, खुले में शौच मुक्त फोर्थ में। अमृत सरोवर योजना की बात करेंगे तो इसमें तीसरा स्थान राज्य को मिल जाता है। अगला नदी परियोजना सुमेलित नहीं है, वैसे तो इसमें सभी के सभी सही करवा दिए थे ऑफलाइन में, तो इस यहाँ पर गड़बड़ी हो गया था कि इसमें सीधे सीधे तिलोथ क्या है। अगर हम बात करें तो नदी बिल्कुल सही है तिलोथ, ठीक है, तिलोथ आपका उत्तरकाशी में मिल जाएगा भागीरथी में, तो सभी के सभी बिल्कुल यहाँ पर क्या है इसको सही लेके चले, क्योंकि साथ ये तो रीजनिंग का क्वेश्चन फिर हो जाएगा ना इस तरीके से कि बाकी में भाई आपका क्या है जनपद दी हुई और एक में नदी दी हुई है, ठीक है। अच्छी बात है जिन लोगों ने ये भी सोचा है, लेकिन फिर भी आ, ऐसा ज़्यादा कुछ कन्फ्यूजन नहीं रखना इन चीज़ों में। ये भागीरथी पर ही हाँ जनपद उत्तरकाशी हो जाएगा, पुरगुल टोंस देहरादून में, कैलगंगा कैलगंगा पर ही मिल जाएगी, पिंडर की सहायक नदी चमोली में, और बालीघाट सरयू नदी पर है बागेश्वर में। हिंडोला और मस्तानी चित्रों का संबंध, ये सीधे सीधे किससे, मोलाराम से ही। मोलाराम के सारे चित्र आपने यहाँ पर दम, मयूर प्रिया देखा आपका, या फिर आपका दंपति चित्र मिल जाता जो कि प्रद्युम्न शाह उनकी रानी का मिलता है ना। माणको की बात करेंगे तो माणको ने <clears throat> गीत गोविंद का चित्रण किया है, और गीत गोविंद का जो चित्रण किया गया है वो किया गया 1830 में। किताब में 1730 है जो गलत है, बिल्कुल ध्यान रखना, ठीक है। 1830 में है, आ, क्योंकि माणको और चेतु, चेतु माणको की अगर हम बात करेंगे तो ये मोलाराम के शिष्य माने जाते हैं, और अगर हम माना इसको 1730 माने भी तो मोलाराम ही तो 1743 के आसपास मोलाराम का जन्म होता, तो भाई पहले गुरु ही नहीं तो शिष्य पहले कहाँ से आ गए। दूसरा, चेतु और माणको को सुदर्शन शाह के दरबार में संरक्षण प्राप्त था, तो सुदर्शन शाह का कार्यकाल तो सभी को पता ना, 1700 में तो सुदर्शन शाह भी नहीं थे, है ना। तो यहाँ पर इस तरीके से ध्यान रखना। चेतु की बात करेंगे तो चेतु में आपके पास 13 चित्रों का एक संग्रह मिलता है रुक्मणी हरण चित्रमाला के नाम से। वैसे माणको का आंख मिचोली नामक चित्र भी है, ठीक है। रणवीर सिंह बिष्ट की अगर हम बात करेंगे तो इनके भी कई सारे चित्र हैं जिसमें आपने पहाड़ी घसियारिन देखा होगा, शीत ऋतु से बचने के उपाय देखा होगा, मदर एंड चाइल्ड मिल जाएगा, गपशप मिल जाएगा, मंदिर घाट की पेड़ियाँ वगैरह, इस तरीके से कई सारे चित्र यहाँ पर इनके मिलते हैं। अगला सुमेलित नहीं है, हिमाचल पत्रिका सत्यप्रसाद रतूड़ी बिल्कुल सही है। हितैषी पत्रिका पीताम्बर दत्त बसबोला ये भी सही है, हितैषी की हमने बात की थी, ब्रिटिश हितैषी थी। संदेश पत्रिका कृपाराम मिश्र मनहर की, लेकिन कुमाऊं कुमुद की अगर हम यहाँ पर बात करेंगे तो कुमाऊं कुमुद आपको मिल जाएगी इसकी विक्टर मोहन जोशी की।
विक्टर मोहन जोशी ने जो कुमाऊं कुमुद है 1922 से ये शुरू होती है, लेकिन 1922 में इसको जिला समाचार के नाम से, जिला समाचार के नाम से इसको प्रकाशित किया जाता है और 1925 में फिर इसका नाम क्या हो जाता है आपका, कुमाऊं कुमुद यहाँ पर मिल जाएगा। ठीक हो जाएगा भाई। चलिए थोड़ा सा ध्यान रखना, यहाँ पर कुछ गड़बड़ हो रहा है, ठीक है। ये यहाँ पर आपका बसंत कुमार थे, बसंत कुमार, विक्टर जोशी हम पीछे देख चुके हैं आपका स्वाधीन प्रजा में, ठीक है। अगला, राष्ट्रपति ने भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत समान नागरिक संहिता उत्तराखंड 2024 को अपनी सहमति प्रदान की? बहुत सारे लोगों ने इसको सीधे डायरेक्टली जाके यूसीसी पढ़ा क्वेश्चन में और 44 कर दिया। आर्टिकल 44 में तो भाई प्रावधान है कि राज्य क्या करेगा, समान सिविल संहिता लागू करेगा, लेकिन बात हो रही है कि जो उत्तराखंड से संबंधित नागरिक संहिता अधिनियम था उसको राष्ट्रपति ने पास किया, लेकिन किस आर्टिकल में ऐसी शक्ति है कि कानून तो राज्य का है लेकिन पास राष्ट्रपति को करना पड़ रहा है। आपने देखा होगा, पहले मैं आर्टिकल की बात करूं, 44 तो कंफर्म हो जाना चाहिए। अब 200 की बात करता हूं, 200 में राज्यपाल द्वारा, राज्यपाल द्वारा विधेयकों की स्वीकृति है, विधेयकों की स्वीकृति मिल जाएगी राज्यपाल के द्वारा, ठीक है। 201 में है कि राज्यपाल क्या कर सकता है, राज्यपाल विधेयकों को राष्ट्रपति हेतु प्रेषित कर सकता है कि जहां पर लगे कि यार इसको जो है राष्ट्रपति की राय लेनी जरूरी है, इस विधेयक को राष्ट्रपति के पास भेजना जरूरी है, तो वो यहां पर आ जाएगा। इसी के तहत राष्ट्रपति ने क्या किया था, इस विधेयक को पास किया है और उत्तराखंड पहली विधानसभा बनी है जिसने यूसीसी जो है आपका क्या करी है, जारी करी है। ठीक हो जाएगा। चलिए तो ध्यान रखना भाई इन चीजों का। अगला आता है कि राज्य युवा नीति 2011, राज्य युवा नीति 2011 के अनुसार किस वर्ग के युवाओं को युवा नीति के अंतर्गत रखा गया है? तो यहां पर युवा नीति के अंतर्गत आपका ऑप्शन नंबर थर्ड आ जाएगा, 18 से 35। 2011 की युवा नीति, 2011 में आप पास कृषि नीति वगैरह भी आप लोग पढ़े हो। टिहरी में हिबेट संस्कृत पाठशाला, तो ये आपका किसकी, कीर्ति शाह के काल में था। हिबेट संस्कृत पाठशाला कोई वन लाइनर सिंगल लाइनर किसी पेपर में, आ, किसी किताब में जो है क्या दिया हुआ है, संस्कृत विश्वविद्यालय, तो इतना बड़ा कोई विश्वविद्यालय नहीं था। हिबेट नाम से कोई ब्रिटिश अधिकारी था इसके, इनके कार्यकाल में कीर्ति शाह के, आपने पढ़ा होगा ना, यमुना पर ब्रिज बना, इसको भी हिबेट ब्रिज कह दिया, ठीक है। बाकी तो कई सारी चीजें हमने लगातार पढ़ी रहे हैं कि प्रताप शाह ने अंग्रेज शिक्षा प्रारंभ करी थी भाई टिहरी में, साथ साथ में इन्होंने शांति व्यवस्था बनाने के लिए पुलिस विभाग की स्थापना करी और टकनौर, चीला, देवप्रयाग और आपका रवाई में चार थाने भी इन्होंने क्या करे, स्थापित करे। फिर हमने तीन टैक्स भी पढ़े, खेड़पाला विशाखा भी इन्होंने समापन किया था। आ, बाकी बहुत सारे बंदोबस्त वगैरह मतलब यहाँ पर आ जाते हैं। आपने आ, प्रतापनगर की स्थापना पड़ी है, ठीक है, अठारह सौ सतहत्तर में। नरेंद्र शाह के काल में भी कई सारी चीज़ें मिलती है मुख्य घटनाओं में। अब देखो धीरे धीरे क्या है ना कि भारत आज़ादी के लिए लड़ रहा था, यहाँ पर राज्य में भी टिहरी टिहरी शासन के विरोध में लगातार अभियान वगैरह हो रहे थे। हमने तिलाड़ी कांड पढ़ा इनके कार्य में, और मुख्य कार्य इनके जो मुख्य कार्यकाल में मुख्य घटनाएं मिलती हैं वो श्रीदेव सुमन के आंदोलन मिलते हैं, ठीक है, जहाँ पर आपने प्रजामंडल की स्थापना खासतौर पे आपके आ जाती है, जिसका मुख्य उद्देश्य क्या था कि टिहरी में जो वंशानुगत शासन प्रणाली उसको हटाकर वहां पर लोकतंत्र की स्थापना करना है, मतलब, ठीक है। भवानी साहब में हमने देखा तो आपका देवप्रयाग में संस्कृत हिंदी की प्रारंभिक पाठशाला हमने देखी अठारह सौ बासठ में। अठारह सौ इकसठ में रैमजे की मध्यस्थता में अठूरवासी अठूर अठूर पट्टी के टिहरी में अठूर के किसानों के लिए क्या क्या इन्होंने अलग से बंदोबस्त करवाया है। और ओताली प्रथा, आप सभी को पता ओता होना, जब कोई व्यक्ति क्या है पुत्रहीन जिसका देहांत हो जाता है तो उसको ओता माना जाता है, उसकी सारी संपत्ति को ओता संपत्ति कहा जाता, वो संपत्ति राज्य की यानी सरकार की हो जाती थी, और चाहे उसकी पत्नी पुत्रियां कितनी भी हो, क्योंकि उत्तराधिकार का जो अधिकार था वो केवल पुत्र को दिया गया था। तो इस प्रकार प्रथा को यहां पर समाप्त किया किसने, भवानी शाह ने। किस काल में ब्राह्मण काश्तकारों पर कुशही कर आरोपित किया गया था? ब्राह्मणों पर गोरखा काल में कुशही कर आरोपित किया गया, जिसको आरोपित किया किसने, बमसा चौतरिया ने, बमसा चौतरिया के द्वारा, ठीक हो जाएगा। अगला चलते हैं कि 28 फरवरी राज्य सरकार द्वारा जारी आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट 2023-24 के अनुसार राज्य की प्रति व्यक्ति आय है। तो राज्य की प्रति व्यक्ति आय यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट आंकी गई है दो लाख साठ हजार दो सौ एक, इस तरीके से। तो ये तो आंकड़े हैं, अगर याद हैं भी तो ठीक है, नहीं है तो बस थोड़ा सा हाँ, लेकिन जो लोग पीसीएस वगैरह की तैयारी कर रहे हैं वहाँ पर आपको जरूरी आंकड़े वगैरह ध्यान रखने पड़ेंगे। और practice set शुरू हो चुके हैं, ऑनलाइन भी ऑफलाइन भी, आप वहाँ पर जुड़ सकते हो। और ब्रिटिश काल में बंजर भूमि को कहा, देखो बंजर भूमि, बंजर यानी जहां पर आपका आबादी नहीं है तो उसको गैर आबाद कहा जाता है। खालसा भूमि आपने दिल्ली सल्तनत से पढ़ी है लगातार। खालसा भूमि उसको किया कहा जाता था जिस पर सीधा सीधा किसका, राजा का नियंत्रण होता था, सीधे सरकार के नियंत्रण वाली भूमि, सरकार के नियंत्रण वाली भूमि को यहां पर खालसा भूमि। माफी क्या थी कि माफी विशेष लोगों को दी जाने वाली, विशेष लोगों को दी गई राजस्व मुक्त भूमि, विशेष लोगों को दी गई राजस्व मुक्त भूमि आ जाएगी। और फिर सिंपल आपके पास आता है ब्रिटिशों को, ब्रिटिशों को चाय बागान हेतु, ब्रिटिशों को चाय बागान हेतु दी गई भूमि, ठीक है, बागवानी वगैरह के लिए खासतौर पर चाय वगैरह की जो भूमि दी गई उसको ब्रिटिश काल में क्या है आपका फी सिंपल या फ्री सिंपल कहा जाता था। वांडरिंग इन द हिमालय, ये पुस्तक है आपका option number third P Barron की, और पी बेरन जो है इनका साहित्यिक नाम मिलता है पिलग्रिम, पिलग्रिम नाम से लिखते थे। E T Atkinson Himalayan district gazetteer हमने देखा है पिछले पेपर में, फुल फॉर्म भी थी इस रचना की। मूरक्राफ्ट, इनकी पुस्तक आती है a journey to lake Mansarovar, a journey to lake Mansarovar, Mansarovar यात्रा जो है इनकी, इन्होंने यात्रा करी है और मानसरोवर यात्रा वृत्तांत इन्होंने लिखा है। फरवरी 1820 में हमने ये भी देखा कि भाई ये आपका टिहरी में भी पहुंचते हैं। 56 कि भारत में सहकारी समितियों को संवैधानिक दर्जा किस वर्ष प्रदान किया गया? सहकारी समितियों को 2011 में, अगर हम बात करें यहां पर तो आपका सत्तानवेवां संविधान संशोधन आपके पास मिल जाता है 2011 में, जहां पर सहकारी समितियों को संवैधानिक दर्जा दिया गया। सहकारी समितियों की अगर हम यहां पर बात करेंगे तो आपने पंचायत से संबंधित भाग नौ, पंचायत नौ का फर्स्ट नगर निकाय आ जाता है, और संविधान के भाग नौ का बी में सहकारी समितियों को रखा गया है। इसमें भी हम देखते हैं कि 243 जो आपका पंचायत से नगर निकाय वगैरह से संबंधित आर्टिकल आप लोगों ने पढ़ा, 243 जेड का एच से लेकर आपका जेड का टी तक, यहां पर आपको क्या मिलता है, सहकारी समितियों के गठन वगैरह सहकारी समितियों से संबंधित आपका ये आर्टिकल आपके पास मिल जाते हैं। साथ साथ में आर्टिकल 19, जहां पर आपने पढ़ा कई सारी स्वतंत्रताएं, छह प्रकार की स्वतंत्रताएं, जहां पर आपने पढ़ा कि संघ या संगठन बनाने की स्वतंत्रता, वहां पर नागरिक का मौलिक मौलिक अधिकार भी इसको रखा गया है। और साथ साथ में आर्टिकल 43 का बी, 43 में वैसे आप लोगों ने देखा होगा कुटीर उद्योग वगैरह या फिर आपका जो मनरेगा वगैरह उसके अंतर्गत रखा गया, तो इसी के बी में रखा गया किसको, सहकारी समितियों को भी यहां पर रखा गया है कि राज्य का भी कर्तव्य होगा कि ये सहकारी समितियों को क्या करेगा, बढ़ावा देगा, है ना। इसके अलावा अगर हम बात करेंगे तो यहां पर एक क्वेश्चन आपका बना हुआ था कि सहकारी समितियों में अधिकतम निदेशकों की संख्या कितनी होगी, तो इसको कहीं पर लिख लेना, कहीं पर क्वेश्चन आया हुआ था तो बहुत जरूरी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकता है कि सहकारी समितियों में अधिकतम निदेशकों की संख्या कितनी हो सकती है, 21 हो सकती है। ठीक हो जाएगा। चलिए, इनमें से कौन सा विकल्प सुमेलित है, जो सही सुमेलित है वो आपको बताना है। ठीक है, सबसे पहले अगर हम बात करेंगे सबसे ज्यादा बजट पेश किया, तो सबसे ज्यादा बजट जो है मोरारजी देसाई, मोरारजी देसाई के द्वारा किया जाता है। गणतंत्र भारत का पहला बजट, देखो थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है अगर वहां पर आपका जॉन मथाई होता है ना, लेकिन गणतंत्र भारत का नहीं, जॉन मथाई तो है ही, मतलब षणमुखम सेट्टी अगर होता है ना, यहां पर आपका कौन मिल जाएगा, जॉन मथाई। जॉन मथाई के द्वारा गणतंत्र भारत यानी भारत गणतंत्र कब हुआ, जब संविधान लागू हो गया 1950 में। उसके बाद का जो पहला बजट था वो किसने जारी किया, जॉन मथाई ने। हाँ, अगर हम बात करें स्वतंत्र भारत की तो षणमुखम सेट्टी आपके पास आ जाएंगे। रेलवे बजट को आम बजट से पृथक ऑकवर्थ कमेटी ने, ये बिल्कुल सही हो जाएगा। और भारत में सर्वप्रथम बजट प्रस्तुत किया कैनिंग के समय में आपका, ये भी सही मिल जाता है। जेम्स विलियम्स, जेम्स विल्सन, ठीक है, आपने पढ़ा होगा 1860 में पहला बजट, तो तीन और चार सही है, जो सही नहीं थे वो आपको ढूंढने थे, तो एक दो यहां पर आपका क्या सही नहीं है। यहां पर बात करें रेलवे बजट की, तो ऑकवर्थ कमेटी का गठन हुआ था 1921 में और इसके सुझाव पर फिर 1924-25 में क्या हुआ, दोनों बजट अलग अलग हुए। लेकिन 2017 में हम देखते हैं कि दोनों बजट फिर आपका एक हुए, जहां पर भी एक कमेटी आपके पास मिल जाती, कौन सी, विवेक देवराय समिति। विवेक ओबराय मत कर देना, ठीक है। विवेक देवराय समिति की सिफारिश पर समिति का गठन हुआ, उसके सुझाव पर 2017 में फिर से दोनों बजटों को एक कर दिया गया है। इनमें से कौन सा सूफी संत महबूब ए इलाही कहलाता था? महबूब ए इलाही की यहां पर आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ शेख निजामुद्दीन औलिया कहलाता था। निजामुद्दीन औलिया से संबंधित हमें यहां पर एक जिक्र मिलता है कि ये ग्यासुद्दीन ग्यासुद्दीन तुगलक के समय आपका दिल्ली में थे। ग्यासुद्दीन तुगलक से थोड़ा इनकी अनबन रहती है क्योंकि इनकी भविष्यवाणी मिलती है कि ग्यासुद्दीन का जो जीवन काल है वो लंबे समय तक नहीं है, ठीक है। तो फिर यहां पर क्या था कि जो इसके बाद राजकुमार एमबीटी मोहम्मद बिन तुगलक जो जोना खां वगैरह हम पढ़ते हैं, तो वहां पर क्या होता है कि <clears throat> जोना खां इनके संपर्क में आ जाते हैं, इनके आ, हम कह सकते हैं कि मतलब क्या प्रशंसक वगैरह के रूप में। फिर यहां पर यह चीज जो है ग्यासुद्दीन को <clears throat> अच्छी नहीं लगती है। ग्यासुद्दीन बंगाल अभियान पर रहते हैं और ग्यासुद्दीन संदेश भेजते हैं किसको, निजामुद्दीन औलिया को, कि भाई इनको लगता है कि ये एमबीटी को भड़का रहा है, ठीक है। तो निजामुद्दीन औलिया को मैसेज भेजा जाता है कि जब तक मैं दिल्ली आऊं तब तक दिल्ली से कहीं दूर चले जाओ, दिल्ली छोड़कर चले जाओ करके, ठीक है। आ, लेकिन फिर यहां पर आपने पढ़ा होगा निजामुद्दीन औलिया ने क्या कहा, हनुज दिल्ली, हनुज दिल्ली दूर अस्ति, यानी दिल्ली अभी क्या है, दूर है। तो हिंदी में एक मुहावरा भी तब से बन गया, दिल्ली अभी दूर है का मतलब कार्य अभी शेष है, इस तरीके से। और होता भी आप लोगों को पता वही होता है, रास्ते में कोई शिविर वगैरह रहने से फिर वहां पर ग्यासुद्दीन की मृत्यु हो जाती है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करेंगे तो हमारे पास शेख नासिरुद्दीन मिलते हैं, जिनको चिराग ए देहलवी, शेख नासिरुद्दीन जिनको चिराग ए दिल्ली या चिराग ए देहलवी आपका कहा जाता है। और जिन लोगों ने टॉपिक वाला टेस्ट दिया है अभी इसमें एप्लीकेशन में या ऑफलाइन ऑनलाइन जो भी कुछ दिया है, तो वहां पर ख्वाजा कुतुबुद्दीन का आपने नाम पढ़ा होगा, जिनको भाग्यवान रोटियों वाला कहा गया है। <clears throat> राष्ट्रपति पद पर महाभियोग के संबंध में कौन सा एक कथन सत्य नहीं है? ये कथन सत्य तो भाई ऑप्शन नंबर आपका थर्ड नहीं है कि लोकसभा पारित करती है एक बटा तीन, नहीं, दोनों दो बटा तीन से करते हैं, यानी इसको विशेष बहुमत कहा गया है। <clears throat> थोड़ा सा यहां पर जिक्र करेंगे अगर राष्ट्रपति महाभियोग की, आर्टिकल इकसठ में राष्ट्रपति पर महाभियोग है, कोई भी सदन शुरू कर सकता है, लेकिन शुरू करने से चौदह दिन पहले जो है राष्ट्रपति को सूचना देनी अनिवार्य है। माना, क्योंकि देखो दोनों सदन शुरू कर सकते हैं, माना हमने कि लोकसभा से शुरू हुआ, ठीक है, लोकसभा के सदस्यों के द्वारा चौदह दिन पहले राष्ट्रपति को सूचित किया गया, विधेयक यहां पर रखा गया, टू बाई थ्री से आपका क्या हो गई, पास हो गया। अब ये जाएगा दूसरे सदन में, दूसरा सदन हमारे पास है राज्यसभा, सीधे वोटिंग नहीं होगी। पहले अब यहां पर क्या होगी, जांच पड़ताल होगी कि राष्ट्रपति पर जो आरोप लगे हैं क्या वो सही है या नहीं है।
उस जांच में राष्ट्रपति चाहे तो खुद, चाहे तो अपने किसी प्रतिनिधि को भी वहां पर शामिल कर सकता है। एक अर्धन्यायिक जांच चलती है। और आपने शायद कभी क्वेश्चन पढ़ा होगा कि राष्ट्रपति पर महाभियोग प्रक्रिया कैसी प्रक्रिया है, तो अर्धन्यायिक प्रक्रिया है, इसको भी आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। तो वहां पर क्या है कि जांच पड़ताल होती है, अगर आरोप सत्य पाए जाते हैं और राज्यसभा में भी टू बाई थर्ड विशेष बहुमत से विधेयक पास हो जाता है, तो उसी दिन राष्ट्रपति को क्या करना पड़ेगा, अपना पद त्यागना पड़ता है, ठीक हो जाएगा। अगला चलेंगे, आ, कौन सा विकल्प सुमेलित नहीं है? पहला है केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो उन्नीस सौ तिरसठ, बिल्कुल सही है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना आपके पास मिल जाती है कब? उन्नीस सौ तिरानवे में, ठीक है। उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी स्थापना आपके पास मिल जाएगी बारह अक्टूबर को। और राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण, ये तो खैर आपको पता है अठारह अक्टूबर दो हज़ार दस एनजीटी हो जाएगा। और कुटुंब न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में, एक्ट भी उन्नीस सौ चौरासी का ही आपके पास यहाँ पर मिलता है कि पारिवारिक मामलों को जल्दी से निपटाने के लिए कुटुंब न्यायालय की स्थापना की जाए। मतलब भारत में मंत्रिमंडलीय व्यवस्था के जन्मदाता किसे माना जाता है? अब देखो मंत्रिमंडलीय प्रणाली के जन्मदाता आपको यहां पर पूछा हुआ है। आपको पता होना चाहिए कि एक अधिनियम ऐसा आया जहां पर हर कार्य के लिए अलग-अलग विभाग, अलग-अलग मंत्रालय बनाए गए, जिसको हम पोर्टफोलियो अभियान कहते हैं, पोर्टफोलियो कहा जाता है जिसको, प्रणाली। तो कैनिंग के समय अठारह सौ इकसठ का जो अधिनियम था, उस अधिनियम के तहत मंत्रिमंडलीय व्यवस्था यहां पर अपनाई गई, सभी को पता होना चाहिए। और हाँ, अगर आता है कि केंद्रीकरण, सत्ता का केंद्रीकरण, तो केंद्रीकरण फिर अठारह सौ तैंतीस में आता है, क्योंकि यहीं पर जो बंगाल का गवर्नर जनरल था उसको समस्त भारतीय ब्रिटिश क्षेत्रों का क्या बनाया गया था, गवर्नर जनरल। सभी को, सभी की शक्तियां एक के पास वहां पर आपका दी गई थी। कई सारी चीजें आप लोगों ने पढ़ी होंगी, लेकिन महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपका बनते हैं लॉर्ड रिपन से आप पास आ जाएगा क्या कि जो स्थानीय स्वशासन है, स्थानीय स्वशासन का जनक लॉर्ड रिपन को कहा जाता है, और आधुनिक सिविल सेवाओं का जो जनक है वो आपका लॉर्ड कॉर्नवालिस यहाँ पर नागरिक सेवाओं का जनक माना जाता है। आगे चलेंगे फिलहाल, निम्न में से कौन सा राज्य तापीय विद्युत उत्पादन में प्रथम स्थान पर है? तापीय विद्युत उत्पादन में पहले स्थान पर आपको मिल जाएगा महाराष्ट्र, ठीक है, महाराष्ट्र, दूसरे पर गुजरात है, और तीसरे पर हमारे पास आ जाता है कौन, यूपी। समस्त जो विद्युत उत्पादन वाले जो हमारे पास साधन हैं उन सभी में ताप सबसे पहले पर है तापीय, और तापीय के अंतर्गत भी सबसे बड़ा जो योगदान है भारत में कोयले का, और भारत में सबसे अधिक मात्रा में बिटुमिनस कोयला मिलता है, तो बिटुमिनस का सबसे बड़ा योगदान यहाँ पर है। उसके बाद आपका आ जाता है कि जल विद्युत परियोजनाएं वगैरह आ जाएंगी, फिर अन्य आ जाती हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? जो सही सुमेलित नहीं है वो आपने यहाँ पर बताना है, ठीक है। तो ऑप्शन फर्स्ट अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो बैलाडीला झारखंड में नहीं है, बैलाडीला कहाँ पर है? ये, ये छत्तीसगढ़ में, ठीक है, छत्तीसगढ़ में लो अयस्क वगैरह के लिए आपका प्रसिद्ध मिल जाता है। अगला है ई राशन कार्ड सेवा प्रारंभ करने वाला भारत का पहला राज्य ऑब्लिक केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो आ, मार्च 2015 में दिल्ली ने इसको शुरू कर दिया था ई राशन कार्ड योजना।
मार्च 2015 में इसको शुरू किया गया था, ठीक है जाएगा। चलिए अगला है, अ, 2011 की जनगणना के अनुसार न्यूनतम लिंगानुपात वाला संघ शासित प्रदेश कौन सा है? तो सबसे कम लिंगानुपात की अगर हम यहाँ पर बात करेंगे तो आपका मिल जाता है कौन सा, ऑप्शन नंबर सेकंड, दमन एवं द्वीप, ठीक है। वैसे तो अब दमन दीव दादरा नगर हवेली अब एक ही हो चुका है, लेकिन जो आंकड़े हैं वो आपका जनगणना 2011 के अनुसार पूछा गया था, ठीक है। आ, संकोश नदी किसकी सीमा बनाती है? संकोश नदी की अगर हम बात करेंगे तो ये असम और अरुणाचल प्रदेश की सीमा आपको बनाती है। थोड़ा सा बोल्ड वहां पर गलत हुआ था, उसको एक बार चेक कर दिया जाएगा, ठीक है। आ, असम अरुणाचल की सीमा पर बहती है और वैसे ये संकोश नदी, संकोश जो नदी है ये आपका भूटान से निकलती है और भूटान और भारत के बीच में कुछ परियोजना यहाँ पर चूखा परियोजना आपने पढ़ा होगा, संकोश नाम से भी एक परियोजना आ जाती है, तो दोनों के बीच में आपका मिल जाती है। आगे कार्डामम की पहाड़ी किस तट पर स्थित है? आपको पता है कार्डामम पहाड़ी आपका कहां पर? केरल में, और केरल के तट को क्या कहा गया आपका? मालाबार तट, ठीक है। मालाबार विद्रोह वगैरह आपने यहाँ पर पढ़ा होगा, मालाबार मोपला वगैरह, तो ये मिल जाता है। बाकी तो सभी को पता है इलायची पहाड़ियाँ, और इलायची पहाड़ियों की अगर हम बात करेंगे तो सबसे भारत में सबसे दक्षिण में, कई बार क्वेश्चन आता है ना कि हमें नॉर्मली क्या पता रहता है, हम सोचते हैं जैसे आपका ये, अ, पूर्वी घाट है, ये आपका पश्चिमी घाट जा रहा है, दोनों के मिलन बिंदु के रूप में हम किसको देखते हैं? नील, अ, इसको, अ, जो आपका नीलगिरी है, ठीक है, नीलगिरी को मानते हैं, लेकिन नीलगिरी से भी नीचे आपका कार्डेमम हिल मिलती है। ये जो है ना ये श्रेणियाँ ये यहीं कहीं पर आपका इस तरीके से मिल जाती हैं। लेकिन जो अगर हम बात करेंगे यहाँ पर आपका किसकी, इलायची की, तो इलायची पहाड़ी यहाँ पर इसके नीचे दक्षिण में मिलती है। क्वेश्चन आता है सबसे दक्षिण में कौन सी है, तो इलायची पहाड़ी, कार्डेमम पहाड़ी आपको मिल जाता है। अमर्त्य सेन, अमर्त्य सेन था ये, अमर्त्य सेन को, अ, नोबेल पुरस्कार, तो इनको उन्नीस सौ अट्ठानवे में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। <clears throat> प्रथम भारतीय की अगर हम बात करेंगे तो प्रथम भारतीय सभी को पता है 1913 में रविन्द्रनाथ टैगोर को साहित्य के लिए आपका यहाँ पर ही पुरस्कार मिलता है। लिंग पूजा का पहला स्पष्ट प्रमाण किस पुराण में मिलता है? तो ये आपका मत्स्य पुराण में आपको मिल जाएगा, ठीक है। सातवाहन की भी जानकारी आप लोगों ने पढ़ी है। विष्णु पुराण की अगर हम बात करेंगे तो विष्णु पुराण में क्या मिलता है? मौर्य काल की जानकारी मिलती है, और वायु पुराण में जो है गुप्त काल की जानकारी भी हमें प्राप्त होती है। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? तो यहां पर अगर हम देखेंगे तो आपके पास ऑप्शन नंबर जो सही नहीं है वो बताना था। कामाख्या मंदिर, कामाख्या या कामरूप मंदिर आपके पास कहां पर मिल जाएगा? असम में मिल जाता है, ठीक है। अगर हम बात करेंगे तिरुपति मंदिर, तो तिरुपति भी आपका महाराष्ट्र में नहीं, ये आपका कहां पर मिल जाएगा? आंध्र प्रदेश में मिल जाएगा। तो एक और चार आपका यहां पर आंसर हो जाता है, जो आपका क्या है, एक और चार जो सही नहीं है। अगला, कुरियर सेवा में प्रतिस्पर्धा के लिए भारतीय डाक विभाग की ने द्रुत डाक सेवा का आरंभ किया था। द्रुत डाक सेवा, स्पीड पोस्ट जिसको कहा गया है। उन्नीस सौ छियासी में जो स्पीड पोस्ट आपका क्या होता है, लागू होता है। इससे पहले एक आता है आपका जो पोस्ट कोड है 1972 में पिन कोड प्रणाली, इसको भी ध्यान रखना, डाक विभाग द्वारा पिन कोड प्रणाली जो है आपका क्या की गई, यहाँ पर आपका शुरू की गई है। एक 2013 से आता है एक डेट, अ, 2013 जुलाई 14, फोर्टीन ऑफ जुलाई 2013 में जो टेलीग्राम सेवा है, ठीक है, टेलीग्राम सेवा, इसको जो है समाप्त किया गया था। अब टेलीग्राम वो आजकल वाला टेलीग्राम मत समझना, ठीक है, टेलीग्राम आपका जैसे फैक्स प्रकार का टेलीग्राम, इस तरीके से कोई आ, मतलब संदेश भेजने की एक तकनीकी वगैरह हम कह सकते हैं, ठीक है। अंतिम जो है किसी ने राहुल गांधी को ये भेजा था और ये अब यहाँ पर क्या है समाप्त कर दिया, इसकी डेट आ चुकी है पेपर में, ठीक है। अगला चलेंगे, 1560 ईस्वी के पश्चात अकबर का पहला तथा अंतिम विजय अभियान क्रमशः था। अब अंतिम विजय अभियान देखो, ज़्यादा मैं कुछ नहीं कहूँगा, जो लोग लगातार पेपर में और सीरियस होकर अगर आप पेपर दे रहे हो ना, तो मैं ये कहता हूँ कि यार 100 नंबर का जो पेपर बन रहा है ना, उसमें से 20-25 क्वेश्चन तो ऐसे हैं ना कि जो पिछले पेपर में आपको सॉल्यूशन वगैरह में बताए गए हैं, आप कितना गौर से सॉल्यूशन देख रहे हो, कितना आप उसको रिवीजन कर रहे हो, वो चीज़ बहुत मायने रखती है। और यहाँ पर मैं इसलिए इस क्वेश्चन में कह रहा हूँ क्योंकि जो अभी टॉपिक वाला टेस्ट हुआ था मध्यकालीन भारत वाला, उसमें एक क्वेश्चन था कि अकबर का अंतिम अभियान था असीरगढ़, और बस इतने से ही सोल्व हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि बाकी ऑप्शन में तो असीरगढ़ कहीं पर है नहीं, तो मालवा असीरगढ़ यहाँ पर इसका आंसर आपको मिल जाता है। सेवेंटी थ्री लाला बाल गंगा सॉरी बाल गंगाधर तिलक द्वारा संपादित अंग्रेजी समाचार पत्र, अंग्रेजी का नाम था मराठा और जो केसरी था वो था मराठी में। फिर से यहां पर मैं वापस वही शब्द कहूंगा, पुराने पेपरों का रिवीजन करो। बॉम्बे क्रॉनिकल, बॉम्बे क्रॉनिकल में हमने किसका नाम पढ़ा, फिरोज शाह मेहता का नाम पढ़ा है, ये भी पेपर में आ चुका है। स्टुटगार्ट में हुए अंतर्राष्ट्रीय समाजवादी सम्मेलन में किस, आ, किस वर्ष मैडम भिकाजी कामा के द्वारा राष्ट्रीय ध्वज फहराया गया? तो ये राष्ट्रीय ध्वज आपका यहाँ पर 1907 में ऑप्शन नंबर सेकंड आ जाएगा। अशोक के किस अभिलेख को रानी का अभिलेख कहा जाता है? रानी या कौशाम्बी का अभिलेख मिलता है जो सबसे छोटा अभिलेख के रूप में मिल जाता है। मास्करी, मास्की गुर्जरा, नैतुर, मास्की गुर्जरा, नैतुर और उड़े गोलम, उड़े गोलम, इन स्थानों से जो लेख प्राप्त हुए हैं उनमें अशोक का नाम क्या मिलता है? अशोक मिलता है। हमारे पास एक भाब्रू का अभिलेख प्राप्त हुआ है जिसमें अशोक को मगध का राजा, अशोक को मगधाधिपति कहा गया है, ठीक है। इसके अलावा पुराणों में अशोक को अशोक वर्धन कहा गया, अशोकावर्धन या अशोकवर्धन वगैरह कहा गया है। और साथ में अगर हम शिलालेखों की बात करें तो सामान्य रूप से वहां पर देवानाम प्रियदर्शी या प्रियदर्शी का वहां पर आपका वर्णन मिलता है। मतलब भारत में सर्वाधिक फल उत्पादक राज्य कौन सा है? तो सर्वाधिक फल उत्पादक में आपका आंध्र प्रदेश यहाँ पर आपको मिल जाएगा।
बंगाल में दोहरे शासन का अंत किसने किया? 1772 में वारेन हेस्टिंग्स ने, लेकिन लॉर्ड हेस्टिंग्स अलग है, ध्यान रखना, ठीक है। तो इसका आंसर इनमें से कोई नहीं है। 1772 में इसको समाप्त किया गया, लेकिन अगर हम बंगाल में प्रारंभ की बात करते हैं तो प्रारंभ किया था किसने? रॉबर्ट क्लाइव ने। ये बात अलग है बंगाल की, लेकिन अगर हम अधिनियमों की बात करेंगे तो 1919 के अधिनियम में हम पढ़ते हैं प्रांतों में द्वैत शासन, जो कि लियो कार्टियस के द्वारा दिया गया था अपनी पुस्तक डायरकी में। डायरकी ही मतलब द्वैत शासन को ही डायरकी कहा गया है, ठीक है। तो डायरकी नामक पुस्तक में क्या किया, द्वैत शासन दिया प्रांतों में। 1919 में प्रांतों में द्वैत शासन, लेकिन 1935 में प्रांतों को स्वायत्तता प्रदान की गई और केंद्र में द्वैत शासन आपका लागू किया गया। तो दोनों स्पष्ट रूप से अलग हैं, लेकिन यहां पर आप कंफ्यूज क्या चीज करती है, अगर आपके पास कभी क्वेश्चन आता है कि केंद्र में द्विसदनात्मक विधायिका कब लागू की गई, अब हम केंद्र में द्विसदनात्मक को ही द्वैत शासन समझ बैठते हैं और 35 कर देते हैं, नहीं, वो आपका 1919 के अधिनियम के तहत आ जाता है। विशेष रूप से इन चीजों को ना नोट करके रखा करो, बिना लिखे कुछ नहीं होगा, ठीक है, ध्यान रखना इस चीज का। भारत लघु उद्योग विकास बैंक का मुख्यालय, सिडबी का मुख्यालय आपको पूछा था लखनऊ में, 2 अप्रैल 1990 में इसकी स्थापना होती है। उद्योग से संबंधित और भी कई सारी चीजें आती हैं हमारे पास। आईडीबीआई आता है, भारतीय औद्योगिक विकास बैंक 1964 का। हमारे पास सिडो आता है, स्मॉल इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन संगठन, तो सिडो आपका चौवन का मिल जाता है। आईसीआईसीआई भी उद्योग से संबंधित है, आईसीआईसीआई आएगा तो आपका 1955 हो जाएगा, लेकिन आईसीआईसीआई बैंक आता है उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी स्थापना मिल जाती है। निम्न में से कौन सा विकल्प सत्य नहीं है? <coughs> ठीक है, अब देखो यहाँ पर फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्य का निर्धारण संबंधित संस्तुति कृषि एवं लागत व कीमत आयोग करता है, ठीक है, बिल्कुल सही है। कृषि मूल्य आयोग की स्थापना उन्नीस सौ चौवन नहीं, ये आपका उन्नीस सौ पैंसठ में मिलता है। और अगला ये है कि उसका नाम जो है पिचासी में क्या रखा गया, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग उसको कहा गया, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ मिलता है कि हम्म ठीक है, तो सही नहीं था तो आपका आप ऑप्शन नंबर सेकंड बी यहाँ पर आपको आंसर इसका मिल जाता है। एक क्वेश्चन आता है, गन्ने का एमएसपी या गन्ने का मूल्य निर्धारित कौन करता है? तो ध्यान रखना आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति बैठती है और वो जो है गन्ने का मूल्य का निर्धारण करता है, इसको विशेष रूप से ध्यान रखेंगे, ठीक है। आर्थिक मामलों की जो समिति आपका बनती है मंत्रिमंडलीय समिति। भारत में नियोजित विकास का विरोध किसने किया? महात्मा गांधी जी ने। गांधी जी चाहते थे कि नियोजित विकास वगैरह ना हो तो ठीक है, लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों का क्या है, विकास होना चाहिए। तो आप, आप लोगों को पता है कि गांधी जी का बोलते हैं ना कि गांधी जी का जो सपनों का भारत है वो गाँव में बसता है, ऐसा कुछ बोलते हैं। अगला आइटम है कि मानव विकास रिपोर्ट 2023-24 में शीर्ष स्थान प्राप्त करने वाला देश है। ये स्थान प्राप्त करने वाला देश यहाँ पर आपका स्विट्जरलैंड पहले स्थान पर मिल जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड में। उसके बाद दूसरे नंबर पर आपका नॉर्वे मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा सा भारत के परिप्रेक्ष्य में अगर हम देखेंगे तो भारत का वन थर्टी फोर्थ आपका रैंक आई है, एक सौ चौंतीसवीं रैंक आपका मिलती है। चलिए, बाकी एसडीआई के बारे में सभी को पता होगा, यूएनडीपी के द्वारा जारी किया जाता है। महबूब उल हक ने इसको विकसित किया था। भारत ने सबसे पहले आंध्र प्रदेश ने पचानवे में और राष्ट्रीय स्तर पर भारत ने 2002 से। बयासी विश्व में सर्वाधिक हथियार आयात करने में भारत कौन से स्थान पर है? आयात करने में भारत पहले स्थान पर है और निर्यात करने में अमेरिका पहले स्थान पर, यह भी आपको यहां पर लिख देना है, ठीक है। निर्यातक में अमेरिका पहले स्थान पर आपको मिल जाता है। तिरासी की वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम में कौन सा राज्य शामिल नहीं है? देखो वाइब्रेंट विलेज जो प्रोग्राम था ये आपका खासतौर पे जो चीन तिब्बत से लगे हुए क्षेत्र थे उनमें था, जिसमें हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड आ जाएगा। साथ साथ में इन ऑप्शन में से हमारे पास जो बचा हुआ है आपके पास लद्दाख मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपका क्या मिल जाएगा, लद्दाख के अलावा यहाँ पर आपका हिमाचल प्रदेश एचपी मिल जाएगा, और कौन बचा यहाँ पर आपका अरुणाचल। तो ये इसमें आपका यहाँ पर शामिल मिल जाते हैं। अच्छा, हिमाचल तो ही आपके ऑप्शन में है ना, तो यहाँ पर आपका क्या बचा, आपका असम इसमें शामिल नहीं मिलता है, ठीक है। तो इनको ध्यान रखना, लद्दाख हिमाचल तो है उसमें, उत्तराखंड, सिक्किम। राष्ट्रीय एकता पर बनी सर्वोत्तम फीचर फिल्म को किस पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है? इनमें से यहाँ पर नरगिस दत्त पुरस्कार जो है फिल्म को दिया जाता है। अभी सिक्सटी नाइन्थ जो आपका राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव वगैरह था वहां पर द कश्मीर फाइल्स को जो है ये पुरस्कार से सम्मानित यहाँ पर किया गया था, ठीक। अगला आता है कि किस वर्ष भारत ने ओलंपिक खेलों में हॉकी का प्रथम स्वर्ण पदक जीता था? भारत ने ओलंपिक का प्रथम स्वर्ण पदक 1928 में जीता है, लेकिन ये 28 में जो जीता गया है ये आपका ब्रिटिशों के अधीन था, अंग्रेजों के अधीन। स्वतंत्रता के बाद 1948 में भारत ने हॉकी का पहला क्या है स्वर्ण पदक अपने नाम किया है, ठीक है। <clears throat> चलिए, तो ज़्यादा इस पेपर में कुछ था नहीं ऐसा, नॉर्मली थोड़ा समय की कमी थी तो एक ही वीडियो में आपको ये सॉल्यूशन मिल गया। उम्मीद है जो भी कुछ डाउट्स वगैरह आपके रहे होंगे तो क्लियर हुए होंगे। मिलेंगे आपको अगले पेपर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।